नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। तो आज हम सेक्शन 34 देखेंगे, जो चैप्टर सिक्स में बताया गया है स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट का। तो जो सेक्शन 34 है वो बात करता है कि प्रास्थिति की या अधिकार की घोषणा के बारे में न्यायालय का जो है विवेकाधिकार के बारे में यहाँ पर बात की गई है। कोई व्यक्ति, इसमें हम पहले ये बात देखते हैं कि ये होता क्या है, ये कौन सा अधिकार होता है। तो इसके बारे में प्रास्थिति मतलब जो उसकी स्थिति है अभी इस सिचुएशन में, जो टाइम चल रहा है उस टाइम पर उसकी जो स्थिति है उसके लिए या उसका कोई अधिकार है तो वो उसी का ही अधिकार है और उसी की वो स्थिति है, ठीक है। उसके लिए वो न्यायालय से ये चाहता है कि कभी ये ना हो जाए कि सामने वाला कोई अन्य व्यक्ति आए और कहे कि ये तुम्हारा अधिकार नहीं है जो उसका है पहले से, और ऐसी तुम्हारी हैसियत नहीं है। तो इसके लिए वो न्यायालय में क्या कहेगा कि एक वाद लगाता है। तो वो वाद जो थर्टी फोर के तहत लगता है, इसका मतलब यही होता है कि उस व्यक्ति को जिसकी वो स्थिति में है या जिसकी वो हैसियत में है, मतलब जो व्यक्ति उस चीज़ का अधिकारी है, हकदार है, उसे उसी के बारे में एक डिक्री न्यायालय द्वारा निकाली जाती है और न्यायालय कहता है कि हाँ भाई ये तुम्हारा ही अधिकार है। देखते हैं कोई व्यक्ति जो किसी विधिक हैसियत या किसी संपत्ति के बारे में किसी अधिकार का हकदार हो। यहाँ पर दो बात बताता है कि कोई व्यक्ति है जो, यहाँ पर कोई व्यक्ति के लिए बात की गई है जो विधिक हैसियत या किसी विधिक संपत्ति के बारे में, या तो विधिक हैसियत का या किसी संपत्ति के बारे में अधिकार का हकदार है, मतलब उसे अधिकार है कि या तो उसकी कोई विधिक हैसियत है या फिर क्या है उसकी कोई संपत्ति है तो वो संपत्ति पर उसका अधिकार है। तो ऐसा जो व्यक्ति है हकदार है, ऐसे व्यक्ति के विरुद्ध अब कौन सा व्यक्ति जो ऐसी हैसियत का या ऐसे अधिकार के हक का प्रत्याख्यान करता है। अब कोई दूसरा व्यक्ति है जो कहता है कि आप इस जो विधिक हैसियत के हकदार नहीं हैं और इस संपत्ति के हकदार नहीं हैं, या प्रत्याख्यान करने में हितबद्ध हो, वाद संसित कर सकेगा। अब वाद कौन-कौन संसित कर सकेगा, तो जिसकी वो स्वयं की संपत्ति है या जो कोई व्यक्ति उस चीज़ से हितबद्ध हो। हितबद्ध मतलब यदि डायरेक्ट हितबद्ध नहीं है तो इनडायरेक्ट भी हो सकता है। जैसे ए कोई व्यक्ति है, ठीक है, ए की ये प्रॉपर्टी है, ध्यान से सुनिएगा, ए कोई व्यक्ति है और ए की क्या है, प्रॉपर्टी है। अब यहाँ पर जो बी है, बी कहता है कि आपकी ये जो प्रॉपर्टी है वो नहीं है, तो यहाँ पर न्यायालय के पास जाएगा ए और कहेगा कि ये जो प्रॉपर्टी है, ये जो प्रॉपर्टी है ये मेरी प्रॉपर्टी है और कृपया करके इसे डिक्री मतलब इसे घोषणा की जाए कि ये जो प्रॉपर्टी है ये मेरी ही प्रॉपर्टी है, क्योंकि सामने वाला जो पक्षकार है वो मना कर रहा है कि ये तुम्हारी प्रॉपर्टी नहीं है। तो ये अधिकार की बात हो गई। यहाँ पर डायरेक्ट वाद लाया गया है, यहाँ पर ये डायरेक्ट वाद लाया है। अब इनडायरेक्ट तौर पर कौन वाद ला सकता है, तो इसी के लिए यहाँ पर बात बताई गई है कि इनडायरेक्ट तौर पर जैसे ए है, ए का कोई बेटा है सी, ठीक है, अब ये ए यहाँ पर मर जाता है या ए की डिसेबल हो जाता है, मतलब वो किसी काम के, उसकी तबीयत ख़राब हो जाती है, कुछ ऐसा हो जाता है कि उसे इतना पता नहीं है कि उसे वाद लाना है या नहीं है, पागल हो गया है, कुछ भी हो गया है ऐसा। तो अब यहाँ पर उससे हितबद्ध क्या है, उस संपत्ति पर हित किसका होगा, उसके बेटे का होगा। तो यहाँ पर उसका बेटा भी जा सकता है, मतलब जो कोई व्यक्ति है, जो कोई की वो संपत्ति है तो वो सीधे उस संपत्ति से हित प्राप्त कर रहा है तो वो व्यक्ति भी यहाँ पर वाद ला सकता है, उससे जो जुड़ा हुआ अन्य व्यक्ति है वो भी यहाँ पर वाद ला सकता है। मतलब यदि यहाँ पर ए किसी कारणवश वाद नहीं ला सकता है या नहीं ला पा रहा है तो यहाँ पर सी जो उसका बेटा है वो भी यहाँ पर वाद ला सकता है, ठीक है। तो आगे देखते हैं न्यायालय, हाँ यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो बातें की गई हैं वो स्वविवेक में की गई है। स्वविवेक में उस बात में यह घोषणा कर सकेगा कि वह ऐसा हकदार है और वह वादी के लिए यह आवश्यक नहीं है कि वह उस बाद में किसी अतिरिक्त अनुतोष की मांग करे। इसमें यह बताई गई है कि यदि कोई व्यक्ति है, ठीक है, पहली बात तो हमें यहाँ पर कुछ पॉइंट याद रखना है कि यहाँ पर कोई व्यक्ति की बात करता है जो विधिक हैसियत रखता है या क्या करता है, संपत्ति के बारे में कोई अधिकार हकदार होता है, अधिकार का हकदार होता है, तो जो दूसरा व्यक्ति होता है वो क्या करता है, ऐसे हक का प्रत्याख्यान मतलब मना करता है कि आपकी जो है ऐसी संपत्ति नहीं है या फिर आपका ये जो विधिक अधिकार है ये आपका अधिकार नहीं है, ना ही आपकी ये हैसियत है। तो प्रत्याख्यान करने में हितबद्ध हो। अब जो कोई प्रत्याख्यान करने में हितबद्ध हो, कोई ऐसा व्यक्ति है सामने है, वो कहता है कि ये मेरी प्रॉपर्टी है, ठीक है, या उससे रिलेटेड कोई व्यक्ति उससे जो हितबद्ध है वो व्यक्ति कहता है कि ये जो संपत्ति है वो तुम्हारी नहीं है, तो वाद संसित कर सकता है। तो यहाँ पर वाद कौन संसित कर सकता है, और न्यायालय स्वविवेक में उस बाद में यह घोषणा कर सकेगा कि अब वो व्यक्ति जो है जिसकी ऐसी संपत्ति है तो वो यहाँ पर वाद संसित कर सकेगा और वह ऐसा हकदार होगा और वादी के लिए यह आवश्यक नहीं है। इसमें यह बात की गई है कि ऐसा व्यक्ति जो है वो न्यायालय में बात तो ला सकता है कि ये जो संपत्ति है और ये जो विधिक हैसियत है मेरी, इसको घोषणा की जाए कि ये मेरी ही संपत्ति है, किसी अन्य का नहीं है, ना ही ये विधिक हैसियत किसी अन्य की है, मतलब मेरी है, ठीक है। अब इसके लिए यहाँ पर वाद लाया जा सकता है और न्यायालय उसको स्वविवेक में क्या कर सकता है, न्यायालय उसको स्वविवेक में ऐसी घोषणा भी निकाल सकता है कि हाँ भैया ये जो संपत्ति है वो तुम्हारी है, यदि न्यायालय को लगता है तो। अब यहाँ पर क्या बात बताई गई है कि परंतु इसके लिए ये आवश्यक नहीं होगा कि वादी उसमें इस, अब वो यहाँ पर घोषणात्मक डिक्री लाई है उसके द्वारा, तो मतलब वो ये सिर्फ घोषणा ही करा सकता है कि ये जो प्रॉपर्टी है या ये विधिक हैसियत मेरी है, परंतु इसके अलावा वो ये नहीं कह सकता है न्यायालय से कि कोई अन्य जो रिलीफ है वो उसे दिलाया जाए उसी सूट में, ठीक है। तो हमने यहाँ पर देखी है, देखिए यहाँ पर दो बातें की गई हैं कि कोई व्यक्ति है, ठीक है, पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट है जो विधिक हैसियत रखता है या विधिक या संपत्ति रखता है, ठीक है।
ठीक है, अब विधिक हैसियत या संपत्ति के बारे में क्या है, हकदार है यहाँ पर, ठीक है। अब हकदार है तो जो दूसरा व्यक्ति है वो उसकी हैसियत का प्रत्याख्यान करता है, ये हमारा प्रत्याख्यान करता है, पांचवा पॉइंट हो गया, ठीक है। तो ऐसा प्रत्याख्यान तो न्यायालय क्या करेगा, स्वविवेक में, ठीक है, न्यायालय स्वविवेक में क्या कर सकता है, यहाँ पर घोषणा निकाल सकता है कि वह व्यक्ति की ही ये संपत्ति है या फिर ऐसा कोई हित है। और ऐसा जो जो है केस वाद कौन कौन ला सकता है, तो वो स्वयं व्यक्ति भी ला सकता है या उससे हितबद्ध कोई व्यक्ति भी ऐसा केस जो है वाद ला सकता है। यहाँ पर एक और बात बताई गई है कि यदि कोई ऐसी व्यक्ति वाद लाता है तो उसके लिए ये ज़रूरी नहीं होगा कि उसे अन्य प्रकार का कोई रिलीफ मिल रहा है तो वो उसी वाद में ऐसा रिलीफ मांगे। परंतु ये बताता है कि जहाँ परंतु कोई भी न्यायालय वहाँ घोषणा नहीं करेगा जहाँ की हक की घोषणा मात्र के अतिरिक्त तो कोई अनुतोष मांगने के योग्य होते हुए भी वैसा करने में लोप करें। पहली बात तो हमारे ऊपर बता दी गई है, ये हमारा जो परंतु है ये इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर बता दिया गया है कि जो संपत्ति है या फिर कोई विधिक हैसियत है उसके लिए ही आप यहाँ पर वाद लाते हैं तो उसके लिए आपको जो है विधिक आप उसमें अन्य अनुतोष की मांग नहीं कर सकते। मतलब ये ज़रूरी नहीं है कि उसमें वादी के लिए आवश्यक नहीं है, मतलब ये ज़रूरी नहीं है कि उसमें क्या करे अन्य अनुतोष की मांग करे। अगर वो चाहे यदि उसको मिलना है कोई अन्य रिलीफ तो वो उसमें मेंशन कर सकता है और नहीं मिलना है तो वो नहीं ला सकता है, ठीक है। उसमें ये ज़रूरी नहीं है कि अन्य अनुतोष को उसमें सम्मिलित किया जाए। परंतु ये बताता है कि यदि अन्य अनुतोष उसे मिलना था, यहाँ पर देखो यहाँ पर क्या बात बताई गई है कि अन्य अनुतोष के लिए यदि उसे मिलना होता तो वो उसमें मेंशन कर सकता था कि मुझे ऐसा अन्य अनुतोष दिलाया जाए, और नहीं मिलना था तब तो उसे मिलना ही नहीं है। पर उसे मेंशन करने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है कि तभी ऐसी घोषणा की जो डिक्री है वो की जाएगी, जो घोषणात्मक डिक्री है वो दी जाएगी। उसके लिए ये आवश्यक नहीं होगा कि जो अन्य अनुतोष है उसके लिए भी साथ में बात लाया जाए। परंतु यहाँ पर ये बात बताता है कि यदि ऐसी घोषणा की डिक्री के लिए, ठीक है, अब आपने वाद किया था, घोषणा की डिक्री के लिए आपने क्या किया था, वाद किया था। अब वहाँ पर आपको ये भी अधिकार था कि आप अन्य अनुतोष मांग सकते थे और वैसा आपने लोप किया है। देखिए यहाँ पर क्या है, लोप किया है, तो फिर न्यायालय का ये विवेक भी नहीं होगा, न्यायालय आपको ऐसा अन्य अनुतोष नहीं दे सकता है जब तक कि आप नहीं मांगे। तो सीधी बात यह है कि यदि अन्य अनुतोष आपको चाहिए है तो उसमें आपको मेंशन करना होगा यदि आपको मिलना है तो, यदि नहीं मिलना है तो बात ही अलग है, नहीं मिलेगा। स्पष्टीकरण बताता है कि संपत्ति का न्यासी ऐसी हक का प्रत्याख्यान करने में हितबद्ध व्यक्ति है जो ऐसे व्यक्ति के हक के प्रतिकूल हो जो अस्तित्व में नहीं है और जिसके लिए वह न्यासी होता यदि वह व्यक्ति अस्तित्व में होता। स्पष्टीकरण क्या बताता है कि यदि कोई ऐसा व्यक्ति है जो उससे हितबद्ध है वो भी यहाँ पर वाद ला सकता है। देखते हैं हम, जैसे ए एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे ए व्यक्ति है, ठीक है, ए ने क्या किया है कि अपनी ये जो प्रॉपर्टी है वो कहता है बी से कहता है कि मेरी ये जो प्रॉपर्टी है इसे आप रखिए जब तक कि आप, देखिए ए का बेटा है बी, बी का बेटा कौन है? सी। तो यहाँ पर जो ए है वो कहेगा कि मेरी ये प्रॉपर्टी है तुम अपने पास रखो जब तक कि मेरा पोता सी नहीं आ जाता, मतलब मैं ये पूरी प्रॉपर्टी अपने पोते को दूँगा और जब तक मेरा पोता नहीं आ जाता, अभी वो इस दुनिया में है ही नहीं, तो जब तक वो नहीं आ जाता, वो एक, ठीक है, जब तक वो नहीं आ जाएगा तो इस संपत्ति की जो रक्षा है उसे रक्षा करने का अधिकार किसका है, कर्तव्य किसका है, तो बी का है यहाँ पर, क्योंकि संपत्ति यहाँ पर किसको दी गई है, बी को दी गई है। तो यहाँ पर जो वाद लाने का, अब देखिए यहाँ पर जो सी है, सी यहाँ पर हितबद्ध है पूर्ण तरीके से, क्योंकि संपत्ति उसको मिलनी है, परंतु यदि वो इस दुनिया में ही नहीं है तो वो यहाँ पर वाद कैसे ला सकता है। कोई अन्य व्यक्ति कहता है कि ये जो इसकी विधिक हैसियत नहीं है, संपत्ति नहीं है, तो यहाँ पर वाद कौन ला सकता है, यहाँ पर वी जो है, वी के लिए ये अथॉरिटी दी गई है कि बी यहाँ पर जो है वाद ला सकता है, मतलब उससे हितबद्ध कोई व्यक्ति वाद ला सकता है, ये हम पहले देख चुके हैं। परंतु जिसका ऐसे वाद में सीधे डायरेक्ट हक मिलता है और वो नहीं ला सकता, तो जिसके माध्यम से उसे मिलना है, ठीक है, तो वो भी यहाँ पर वाद ला सकता है। मतलब कोई न्यासी है संपत्ति का तो वो भी यहाँ पर वाद ला सकता है। तो हम फिर से एक बार देखते हैं कि यहाँ पर जो सेक्शन चैप्टर सिक्स है, चैप्टर सिक्स में घोषणा, घोषणात्मक डिक्री के बारे में बात की गई है। थर्टी फोर बताता है कि यदि किसी की विधिक हैसियत है या कोई अधिकार है, ठीक है, किसी एक व्यक्ति का विधिक हैसियत है या अधिकार है, ऐसे अधिकार का वो हकदार है, और दूसरा व्यक्ति क्या करता है, यहाँ पर एक व्यक्ति ऐसी जो विधिक संपत्ति, विधिक हैसियत है और संपत्ति के बारे में अधिकार रखता है, और दूसरा व्यक्ति क्या करता है, क्या करता है, उसका प्रत्याख्यान करता है। हम इतना देखेंगे, ठीक है, दूसरा व्यक्ति उसका प्रत्याख्यान करता है ऐसी विधिक हैसियत और संपत्ति का, तो यहाँ पर वाद लाने का अधिकारी होगा वो व्यक्ति या उससे हितबद्ध कोई व्यक्ति भी यहाँ पर वाद ला सकता है, और न्यायालय स्वविवेक में यह घोषणा कर सकेगा कि वह ऐसा व्यक्ति जो है उस संपत्ति का हकदार है, उस विधिक हैसियत का हकदार है या नहीं है, ठीक है। और वादी के लिए ये ज़रूरी भी नहीं होगा कि वह ऐसे वाद में जिसमें घोषणात्मक डिक्री के लिए वाद लाया गया है तो उसके साथ साथ वो अन्य अनुतोष के लिए भी यहाँ पर वाद उसमें मेंशन करे, ठीक है। परंतु यदि वो अन्य अनुतोष मंगा सकता था और यदि उसने नहीं मंगाया है तो न्यायालय उसे किसी भी कीमत पर नहीं देगा। इसका मतलब है, ये परंतु बताता है कि यदि कोई व्यक्ति है जो ऐसा अन्य अनुतोष मंगा सकता था परंतु उसने क्या है किया है, मंगाया नहीं है, तो जब यदि अन्य अनुतोष नहीं मंगाया है उस घोषणात्मक डिक्री में तो उसे ऐसा अन्य अनुतोष नहीं मिलेगा, ठीक है। मतलब उसे अगर चाहिए है तो उसे वहाँ पर मेंशन करना होगा। स्पष्टीकरण बताता है कि यदि कोई संपत्ति का न्यासी है, कोई संरक्षक है, तो वह जो संरक्षक है, न्यासी है, वो भी इस धारा के तहत वाद लाने का अधिकारी होता है, क्योंकि न्यासी के पास संपत्ति क्या की जाती है, न्यस्त के लिए रखी जाती है कि उस संपत्ति की संरक्षा की जाए, क्योंकि उस व्यक्ति से तीसरे पक्षकार को संपत्ति मिलने वाली है। अब तीसरा पक्षकार को यहाँ पर पता ही नहीं है, वो जन्मा ही नहीं है, तो क्या होगा कि जो व्यक्ति को पता है, जो न्यासी है उस संपत्ति की, तो वो भी यहाँ पर वाद लाने का अधिकारी हो जाता है। ये हमारा स्पष्टीकरण बताता है। अब हम क्या देखेंगे, सेक्शन थर्टी फाइव देखेंगे। अब हमारा जो सेक्शन थर्टी फाइव है वो क्या करता है कि जो घोषणा है उसका प्रभाव क्या होगा। हमने थर्टी फोर में देखा है कि जो घोषणा है वो हो चुकी है, ठीक है, घोषणात्मक डिग्री हम देख चुके हैं। अब जो घोषणा यदि हो गई है, न्यायालय ने कह दिया है कि ये जो संपत्ति है वो आपकी है या नहीं है, कुछ भी ऐसी यदि घोषणा कर दी है कि यदि आपकी संपत्ति है, अब उस घोषणा का प्रभाव क्या होगा, किसके ऊपर पड़ेगा, तो यहाँ पर उसी का आंसर मिलता है कि कितने लोगों पर उस घोषणा का प्रभाव पड़ेगा। तो इसमें बताया गया है इस अध्याय के अधीन की गई घोषणा केवल बाद के पक्षकार, केवल बाद के पक्षकार, हमें ये बात को ध्यान रखना है, केवल कि जो बाद के पक्षकार हैं या उनसे व्युत्पन्न अधिकार के द्वारा दावा करने वाले व्यक्तियों को ही आबद्ध करती है। पहली बात हमारी ये बात हो गई कि बाद के पक्षकारों को, दूसरा उनसे व्युत्पन्न होने वाले दावा करने वाले व्यक्तियों को हो आबद्ध होगी, और जहाँ की पक्षकारों में से कोई पक्षकार न्यासी हो वहाँ उन व्यक्तियों को ही आबद्ध करती है, ठीक है। अब यदि कोई न्यासी है तो न्यासी को भी आबद्ध करती है, और न्यासी होते यदि घोषणा की तारीख को उनका अस्तित्व होता, अब यदि कोई ऐसा व्यक्ति है जो न्यासी हो सकता तो उसको भी यहाँ पर आबद्ध किया जा सकता है। तो घोषणा का प्रभाव क्या होगा, तो कितने लोगों को यहाँ पर आबद्ध किया जा सकता है, उस घोषणा से कितने लोग बाउंडेबल होंगे, तो यहाँ पर चार लोगों को बताया गया है कि पहली बात बताता है कि जो उस उस मैटर से क्या है सीधे पक्षकार हैं वाद के, तो उन पक्षकारों के ऊपर तो प्रभाव पड़ेगा ही पड़ेगा। उस वाद के सीधे पक्षकार हैं, जो वाद के पक्षकार हैं उनके ऊपर तो प्रभाव पड़ेगा ही पड़ेगा। और उनसे यदि कोई व्यक्ति है, जैसे ए है, ए ने यहाँ पर वाद लाया था कि मेरी संपत्ति के लिए या फिर किसी चीज़ के लिए ये संपत्ति मेरी है या विधिक हैसियत मेरी है, इसके लिए वाद लाया था ए, ठीक है। अब यहाँ पर ए यहाँ पर वाद लाया था कि जो बी है वो ऐसी संपत्ति के लिए मना करता है कि ये जो संपत्ति है वो मेरी है, और बी मना करता है कि ये जो संपत्ति है वो तुम्हारी नहीं है। तो ए यहाँ पर न्यायालय में जाता है और कहता है कि ये जो संपत्ति है ये मेरी है, इसे मेरा डिक्लेयर कराया जाए। न्यायालय के पास गया थर्टी फोर के तहत और न्यायालय को लगता है तो न्यायालय ए की संपत्ति वो है जो घोषणा कर देता है कि ये जो संपत्ति है वो ए की है या फिर विधिक हैसियत ए की है। अब यहाँ पर घोषणा हो गई है, जैसे न्यायालय ने घोषणा कर दी तो उसका जो प्रभाव हुआ, इफेक्ट कितने लोगों पर पड़ेगा, तो उसी का आंसर ये थर्टी फाइव देती है कि ए जो है, ए यहाँ पर क्या है, ए यहाँ पर क्या कर सकता है, ए के ऊपर बाउंडेबल है ये जो थर्टी फाइव है, मतलब घोषणा की डिग्री इसे भी माननी होगी, बी को भी माननी होगी। ए का कोई पुत्र वगैरह है, मतलब ए से जितने भी लोगों को यहाँ पर हित रखते हैं वो व्यक्तियों पर भी इफेक्टिव होगी, और बी से जितने लोग इफेक्ट रखते हैं, संबंध रखते हैं, हित रखते हैं, उन व्यक्तियों पर भी प्रभाव होगी। मतलब जितने लोग यहाँ पर वाद ला सकते थे थर्टी फोर के तहत, उतने ही लोगों पर यहाँ पर प्रभाव डलेगा, ठीक है।
और यदि हमने थर्टी फोर में ये भी देखा था कि न्यासी है तो न्यासी भी यहाँ पर वाद ला सकता है, तो न्यासी यहाँ पर वाद ला सकता है तो न्यासी के ऊपर भी इफेक्टिव है। अब न्यासी के तौर पर यदि कोई व्यक्ति है तो उसके ऊपर भी इफेक्टिव होगी। तो हमारा थर्टी फाइव कंप्लीट हुआ, जो ये बताता है कि ये जो थर्टी फाइव है वो कितने लोगों पर इफेक्टिव होगा, तो चार लोगों को हमने जनरली ही देख लिया है, परंतु हमें ये याद रखना है कि ये जो थर्टी फोर में जितने लोगों को वाद लाने का अधिकार है तो उनके ऊपर इफेक्टिव होगी, मतलब वाद के पक्षकार, उनसे हक व्युत्पन्न होने वाले व्यक्तियों पर भी, ठीक है, आबद्ध कर होगी। कोई न्यासी है तो उनके ऊपर भी न्यासी होती यदि घोषणा की तारीख को उनका अस्तित्व होता तो वो भी यहाँ पर क्या कर सकते हैं, उनके ऊपर भी ये जो थर्टी फाइव है घोषणा है उसका प्रभाव पड़ेगा। थर्टी फाइव हो गया हमारा। अब हम क्या देखेंगे, थर्टी सिक्स देखेंगे। थर्टी सिक्स चैप्टर क्या है, चैप्टर सेवन में बताया गया है, या निवारक अनुतोष होते हैं। निवारक अनुतोष का मतलब होता है किसी चीज़ को रोक देना, ठीक है। देखते हैं हम व्यादेश, साधारणतया यहाँ पर व्यादेश साधारणतः बताया गया है। निवारक अनुतोष कैसे अनुदत्त किया जाता है, निवारक अनुतोष न्यायालय के विवेकानुसार अस्थायी या शाश्वत व्यादेश द्वारा अनुदत्त किया जाता है। तो ये बात हमें याद रखना है, ये मेन ही यहाँ पर बात है कि ये जो अनुतोष है वो न्यायालय के विवेकानुसार अस्थायी या शाश्वत व्यादेश द्वारा अनुदत्त किया जाता है। यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारा जो पार्ट थ्री है, तो हमने थर्टी सिक्स देख लिया। जो निवारक अनुतोष है, निवारक अनुतोष को फिर से देखते हैं हम। निवारक अनुतोष, निवारक अनुतोष मतलब न्यायालय के विवेकानुसार दिया जाता है, ठीक है। और दूसरी बात ये बताता है कि या तो अस्थायी तौर पर हो सकता है या पर क्या हो सकता है कि स्थायी तौर पर हो सकता है। इसको हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। इसमें क्या बताया गया है कि जैसे यदि ए का ए की कोई प्रॉपर्टी है, ठीक है, एग्जाम्पल देखते हैं, ए की कोई प्रॉपर्टी है, ठीक है, बी उस पर कब्जा बनाता है, तो ए जो है वो क्या करता है कि वाद लाता है न्यायालय में। अब न्यायालय में यदि वाद लाता है कि ये जो प्रॉपर्टी है इस पर क्या किया है, जो बी है वो कब्जा बनाया है। अब यहाँ पर न्यायालय में वाद लाता है। अब जैसे ही न्यायालय में वाद ले आया है ए, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, ए यहाँ पर वाद ले आया, तो अब न्यायालय को तो अभी पता नहीं है कि ये ये जो ए है वो सही कह रहा है या नहीं, मतलब जो संपत्ति वो ए की है या नहीं है। तो अब यहाँ पर ए कहता है कि ये जो बी है वो इस संपत्ति पर क्या करता है कि वह इस संपत्ति को क्या कर रहा है, जैसे यहाँ पर मकान बना हुआ था, ठीक है, ये जो मकान है मकान को तोड़वा रहा है, तो न्यायालय से वो ये कह सकता है कि ये जो मकान है वो तोड़वा रहा है, इसलिए यहाँ पर इंजेक्शन दिया जाए, इंजंक्शन दिया जाए। तो मतलब यह है कि वो क्या है, कहेगा कि यहाँ पर जो व्यादेश है वो दिया जाए ताकि संपत्ति का मतलब जैसी स्थिति में है उसको वैसे ही रखा जाए। अस्थायी होता है, अस्थायी तब दिया जाता है जब जो न्यायालय में कोई केस चल रहा है उसका पूर्ण तरीके से निपटारा नहीं हो जाता, न्यायालय में बात चल रहा है। अब न्यायालय में जैसे ये जो प्रॉपर्टी है, न्यायालय को तो पता नहीं है किसकी है। ए यहाँ पर वाद लाता है कि ये मेरी प्रॉपर्टी है, बी इसमें कुछ करवा रहा है, ठीक है, तोड़ फोड़ करवा रहा है, तो न्यायालय में ये वाद ले आएगा जब तक ये ये वाद कार्रवाई चल रही है और न्यायालय से कहेगा कि ये जो प्रॉपर्टी है ये मेरी है, बी कहता है मेरी है और ये इसमें तोड़ फोड़ करवा रहा है, तो कृपया करके इसको वैसे ही रुकवा दिया जाए। तो न्यायालय को सही लगता है कि हाँ ये एक ही संपत्ति है और तो फिर न्यायालय यहाँ पर अस्थायी व्यादेश दे देता है जब तक कार्रवाई चलती है। वो इसलिए देता है कि अभी डिसाइड नहीं हुआ है संपत्ति किसकी है और उसमें बदलाव ना आ जाए, क्योंकि यदि एक ही होगी और बाद में यदि वी को वैसे ही करने दिया जाएगा तो संपत्ति को भी खराब कर देगा, इसलिए न्यायालय यहाँ पर अस्थायी व्यादेश दे देता है। अब स्थायी व्यादेश मतलब शाश्वत व्यादेश वो होता है जो डिक्री के बाद होता है। जैसे न्यायालय का निर्णय आ जाता है, अब न्यायालय ने बता दिया है कि संपत्ति बी की है या ए की है। अब यहाँ पर बी की है संपत्ति, जैसे हम मान लेते हैं यदि बी की है तो फिर यहाँ पर क्या है, यहाँ पर शाश्वत व्यादेश है। अब यहाँ पर बी की संपत्ति है, वो तोड़वाए फुड़वाए कुछ भी करे उससे मतलब नहीं है, ए की है तो वो कुछ भी कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर मतलब कि दूसरा व्यक्ति उस पर क्या है, अधिकार नहीं जमा सकता है। तो निवारक अनुतोष न्यायालय के विवेकानुसार अस्थायी या शाश्वत व्यादेश द्वारा अनुदत्त किया जा सकता है। किसी चीज़ को रोक देना, ठीक है। तो यदि किसी काम को रुकवाना है, कोई कार्रवाई चल रही है, तो उसको कैसे रुकवाया जा सकता है कि अस्थायी व्यादेश दिया जा सकता है या स्थायी व्यादेश दिया जा सकता है। तो ऐसा अनुदत्त करेगा यदि न्यायालय, तो यहाँ पर क्या है, निवारक अनुतोष प्राप्त किया जा सकता है, ठीक है। अब हम क्या देखेंगे, थर्टी सेवन। थर्टी सेवन में देखा है अस्थायी और शाश्वत व्यादेश। अब ये अस्थायी और शाश्वत व्यादेश क्या होता है, अभी हमने देखिए थर्टी सिक्स में देखा है कि निवारक अनुतोष। निवारक अनुतोष क्या बताया है कि कोई ऐसा अनुतोष, कोई ऐसा रिलीफ होता है जिसके द्वारा क्या कहा जाता है कि कोर्ट के द्वारा, कोर्ट कहता है कि किसी ऐसे व्यक्ति से कहता है कि आपका ये अधिकार नहीं है, आप इस संपत्ति पर अधिकार नहीं रखते, आप ऐसा कोई अधिकार नहीं रखते, तो किसी काम को करने के लिए वहाँ पर रोक लगाई जाती है या फिर किसी कार्य को करने के लिए यहाँ पर कहा जाता है, तो यहाँ पर क्या हो जाता है, ये प्रिवेंटिव रिलीफ कहलाता है। प्रिवेंटिव रिलीफ मतलब ऐसा कार्य जो न्यायालय द्वारा क्या किया जाता है कि आप उस चीज़ के अधिकारी नहीं हैं तो उस काम को करने के लिए आपको क्या कर दिया जाता है, रोक दिया जाता है। कोई ऐसा व्यक्ति जो उस चीज़ का अधिकारी नहीं होता है फिर भी वह उस संपत्ति पर अधिकार जमाए हुए या कोई ऐसा कार्य कर रहा है जो लीगल नहीं है, तो उसको ऐसा कुछ करने के लिए यहाँ पर रोक दिया जाता है, तो वो यहाँ पर क्या है, प्रिवेंटिव रिलीफ कहलाता है। ये कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, या तो अस्थायी होते हैं या फिर स्थायी होते हैं। अब हम अस्थायी और स्थायी के बारे में ही डिस्कस करेंगे, जिसे थर्टी सेवन में बताया गया है। अस्थायी होता है और एक स्थायी होता है जो रिलीफ होता है।
ठीक है, अस्थायी व्यादेश ऐसे होते हैं जिन्हें विनिर्दिष्ट समय तक न्यायालय के अतिरिक्त आदेश तक बने रहने बने रहना है तथा वे बाद के किसी भी प्रक्रम में अनुदत्त किए जा सकेंगे और सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 का द्वारा विनियमित होते हैं। पहली बात तो हमें ये याद रखना है कि जो अस्थायी व्यादेश दिया जाता है वो सीपीसी ऑर्डर के तहत दिया जाता है। CPC order 39 rule one to five तक में यहाँ पर अस्थायी व्यादेश के बारे में बताया गया है। अब अस्थायी व्यादेश को किन सिचुएशन में दिया जाता है तो हम मोटा मोटा देख लेते हैं कि यदि कोई प्रतिवादी है, देखिए वादी है जो ए है वो क्या कहता है कि मेरी जो संपत्ति है इसको जो बी है वो क्या कर रहा है, डिस्ट्रॉय कर रहा है, ख़राब कर रहा है, या फिर जो बी है वो धमकी दे रहा है कि मैं तुम्हारी इस संपत्ति को ख़राब कर दूँगा, या फिर बी क्या करता है कि उस संपत्ति को पूरी तरीके से नष्ट कर देता है, या फिर कुछ गलत काम कर रहा है उसकी प्रॉपर्टी पर। अब जो ए है तो ए की तो वो प्रॉपर्टी है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर कोई नुकसान होगा तो वो किसको होगा, ए को होगा। तो ए यहाँ पर जाता है न्यायालय में और न्यायालय में कहता है कि ये जो मेरी संपत्ति है इसके लिए जो बी है वो मुझे क्या कर रहा है, धमकी दे रहा है, परेशान कर रहा है। वहाँ जो थर्टी नाइन वन वन से फाइव तक बताए गए हैं कौन कौन से प्रकार हैं, तो वहाँ पर यदि कोई ऐसी सिचुएशन आती है तो उस सिचुएशन को देखते हुए न्यायालय order thirty nine rule one to five तक के तहत उसे क्या कर सकता है, अस्थायी व्यादेश दे सकता है। अब अस्थायी व्यादेश कितने टाइम तक के लिए दिया जाता है, तो अस्थायी व्यादेश वो होता है जब तक कि न्यायालय में कार्रवाई चल रही होती है तब तक अस्थायी व्यादेश दिया जाता है, और जैसे ही कार्रवाई खत्म हो जाती है उसके बाद जो व्यादेश दिया जाता है वो स्थायी व्यादेश दिया जाता है। इसके साथ हम ये देखेंगे कि जो अस्थायी व्यादेश होते हैं जिन्हें विनिर्दिष्ट समय तक या न्यायालय के अतिरिक्त आदेश तक बने रहते हैं, मतलब इसमें दो बात बताई गई हैं कि जो अस्थायी व्यादेश रहते हैं वो कितने कि न्यायालय के समय तक, न्यायालय जितना समय बताता है विनिर्दिष्ट, न्यायालय समय बताता है कि चार दिन लगा रहेगा, छः दिन लगा रहेगा, ऐसे। न्यायालय ने ये बताया है कि जब तक मेरा अगला ऑर्डर नहीं आ जाता है तब तक ये है जो अस्थायी व्यादेश है वो लगा रहने दिया जाएगा। तो यहाँ पर दो प्रकार से लगे रहते हैं। वाद के किसी भी प्रक्रम में अनुदत्त किए जा सकते हैं। जैसे केस चल रहा था, केस चलते चलते बाद में उसे धमकी मिली, जो वादी है उसे बाद में धमकी मिली, प्रतिवादी देता है जो दूसरा पक्षकार कि मैं तुम्हारी संपत्ति जो मेरे पास है उसे ख़राब कर दूँगा, यदि तुमने मुझे नहीं दी तो मैं उसे यदि कोई गाड़ी वगैरह है तोड़ वोड़ दूँगा, कुछ ऐसा कहता है। तो यहाँ पर वादी जो है परेशान हो जाता है। जैसे ही उसे आभास होता है कि अब मेरी जो संपत्ति उसे ख़राब कर सकता है सामने वाला पक्षकार, तो वो यहाँ पर न्यायालय में जाता है। तो न्यायालय किसी भी प्रक्रम में, यहाँ पर हमें ये बात याद रखना है कि कोई भी प्रक्रम चल रहा हो, न्यायालय में कार्रवाई चल रही हो, उस टाइम पे यहाँ पर जो है जो है अस्थायी व्यादेश दिया जा सकता है। और अस्थायी व्यादेश जो है सीपीसी उन्नीस सौ आठ thirty nine one two five तक में दिया जाता है। अब हम शाश्वत व्यादेश देखते हैं। शाश्वत व्यादेश वाद की सुनवाई पर और उसके गुणागुण के आधार पर की गई डिक्री द्वारा ही अनुदत्त किया जाता है। ये जो अस्थायी व्यादेश होता है तो उसे क्या कर दिया जाता है कि जब न्यायालय में कार्रवाई चल रही है, यहाँ पर डिसाइड नहीं होता है कि संपत्ति किसकी है या नहीं है, पर उस संपत्ति की संरक्षा के लिए यहाँ पर न्यायालय जो है अस्थायी व्यादेश दे देता है कि उस संपत्ति को संरक्षित किया जाए।
शाश्वत व्यादेश तब दिया जाता है जैसे ही जो सिचुएशन है वो ख़त्म हो जाती है। मतलब यहाँ पर गुणागुण के आधार पर दोनों पक्षों को सुनने के बाद न्यायालय जो भी डिसाइड करता है उसके बाद जो व्यादेश देता है उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं शाश्वत व्यादेश। ये क्या होता है, परमानेंटली। हम ये परमानेंट बहुत वर्ड सुनते हैं तो इससे हमें ज़्यादा याद होगा। तो ये शाश्वत व्यादेश मतलब परमानेंट व्यादेश, परमानेंट स्टे होता है और अस्थायी व्यादेश टाइम होता है। ठीक है, कुछ टाइम के लिए होता है अस्थायी। तो ए वाले फर्स्ट वाले में अस्थायी बताया गया है और जो सेकंड पॉइंट है वो क्या बताता है, परमानेंटली स्टे के बारे में बताता है। जो परमानेंटली स्टे है वो गुणागुण के आधार पर दोनों पक्षों को सुनने के बाद दिया जाता है और अस्थायी व्यादेश से हमें इसको ध्यान रखना है, सुनिएगा ध्यान से। मतलब टेम्परेरी जो स्टे है वो कितने दिन के लिए दिया जा सकता है, जो न्यायालय जब तक के लिए उसे टाइम बताए, ये अस्थायी तौर पर होता है। और जो परमानेंटली होता है ये स्थायी तौर पर होता है और ये पक्षकारों के गुणागुण के आधार पर डिक्री द्वारा ही अनुदत्त किया जाता है। हमें ये बात याद रखना है कि ये जो स्थायी शाश्वत व्यादेश होता है ये डिक्री द्वारा होता है, अस्थायी व्यादेश यहाँ पर ऑर्डर द्वारा होता है। ठीक है, अब यहाँ पर और बताया गया है कि शाश्वत व्यादेश वाद की सुनवाई पर और उसके गुणागुण के आधार पर की गई डिक्री द्वारा ही अनुदत्त किया जा सकता है। तद्वारा प्रतिवादी किसी अधिकार का ऐसा प्रत्याख्यान या कोई ऐसा कार्य जो वादी के अधिकारों के प्रतिकूल हो न करने के लिए शाश्वत काल के लिए व्यादेश कर दिया जाता है। अब यहाँ पर क्या है कि अब जो देखिए यहाँ पर हमने अस्थायी व्यादेश में क्या देखा था कि यहाँ पर जो ए है मतलब जो वादी है वो वाद लाता है कि मेरी संपत्ति को जो बी है वो ख़राब कर देंगे, इसलिए न्यायालय जब तक उसका निर्णय नहीं आता है वो क्या करते हैं कि अस्थायी व्यादेश देते हैं, देते हैं ठीक है, अस्थायी व्यादेश दे देते हैं कि ये जो संपत्ति है इसको डिस्ट्रॉय नहीं किया जाएगा, कुछ भी ख़राब नहीं किया जाएगा, कुछ भी बदलाव नहीं किया जाएगा जब तक कि मेरा निर्णय नहीं आता है। स्थायी में क्या हो जाता है, शाश्वत व्यादेश में परमानेंटली में ये होता है कि न्यायालय गुणागुण को सुनता है, दोनों पक्षकारों को सुनने के बाद यहाँ पर स्टे देता है परमानेंटली वाला। अब जब उसने स्टे दिया है तो वो यहाँ पर अब न्यायालय यदि उसे पता चल गया है कि प्रतिवादी ही यहाँ पर गलत है, ठीक है, बी यहाँ पर गलत है, तो वो बिल्कुल से मना कर देगा कि अब जो इस संपत्ति पे ये जो तुम हक जमाए बैठे थे, ये जो प्रॉपर्टी है वो तुम्हारी नहीं है और उसके आगे पीछे भी घूमते हुए मत देखना। मतलब यहाँ पर परमानेंटली ये हो जाता है कि हमेशा के लिए उस संपत्ति से उसे दूर कर दिया जाता है। यहाँ पर तो कुछ टाइम के लिए किया गया था फर्स्ट वाले में, तो टेम्परेरी और परमानेंटली में हमने डिफरेंस देख लिया। टेम्परेरी कुछ टाइम के लिए होता है और परमानेंटली पूरे टाइम के लिए होता है। टेम्परेरी है वो ऑर्डर के थ्रू दिया जाता है सीपीसी के 39 से एक रूल वन टू फाइव तक में, और जो परमानेंटली है वो क्या दिया जाता है, डिक्री के द्वारा दिया जाता है। हमें ये बात क्या करना है, याद रखना है कि जो परमानेंटली है वो डिक्री के द्वारा दिया जाता है। ठीक है, परमानेंटली को यहाँ पर जो अस्थायी व्यादेश होता है उसमें पक्षकारों के गुणागुण पर सुनवाई नहीं होती, परंतु जो सेकंड वाला बताता है कि शाश्वत व्यादेश में पक्षकारों के गुणागुण पर सुनवाई होती है।
पहला बताता है अस्थायी बताता है, ये स्टार्टिंग में भी दिया जा सकता है, बाद के स्टार्ट में भी दिया जा सकता है, और ये शाश्वत व्यादेश है वो बाद की सुनवाई के पश्चात ही मतलब लास्ट में दिया जा सकता है। ठीक है, तो ऐसे हमारे कुछ डिफरेंस कंप्लीट हो गए हैं। तो थर्टी सेवन हमारा कंप्लीट हो गया, होप सो आपको समझ में आ रहा होगा। थर्टी सेवन हमारा कंप्लीट हुआ। अब हम कौन देखेंगे, थर्टी एट देखेंगे। अब शाश्वत व्यादेश, अब शाश्वत व्यादेश हमने देखा है कि कौन कहलाता है, ये परमानेंटली इंजेक्शन इंजंक्शन रहता है। अब परमानेंटली क्या है कि शाश्वत व्यादेश कब अनुदत्त किया जाता है, वो कौन सी सिचुएशन होंगी जब जो न्यायालय है वो परमानेंटली जो इंजंक्शन है वो देगा। ठीक है, तो इस अध्याय में अंतर्विष्ट या विनिर्दिष्ट अन्य उपबंधों के अध्ययन यह है कि शाश्वत व्यादेश वादी को उसके पक्ष में विद्यमान बाध्यता की, चाहे वह अभिव्यक्त हो या विवक्षित, भंग का निवारण करने के लिए अनुदत्त किया जा सकेगा। इसमें यह है कि जो इस अध्याय में अंतर्विष्ट या निर्दिष्ट अन्य उपबंधों के अध्ययन, अब जो इस अध्याय में जो भी चीज़ बताई गई है उसके अध्ययन होगा। पहली बात हमें ये याद रखना है। शाश्वत व्यादेश वादी को उसके पक्ष में, जो वादी है, ठीक है, उसके पक्ष में विद्यमान बाध्यता के, अब कोई बाध्यता है चाहे वह अभिव्यक्त हो या विवक्षित, भंग का निवारण करने के लिए अनुदत्त किया जा सकेगा। यहाँ पर क्या है, फर्स्ट क्लॉज है वो ये बताता है कि यदि कोई व्यक्ति है, ठीक है, अब एक व्यक्ति ने अपनी संपत्ति बी को दी है, वो इसलिए दी है कि मेरी जो संपत्ति है उसकी तुम संरक्षा करोगे। जैसे कि मेरे बहुत सारे पेड़ लगे हुए हैं स्थावर संपत्ति में और मैंने आपको वो संपत्ति दी है, ठीक है, मैंने कहा है कि इस संपत्ति की आप क्या है कि संरक्षा करेंगे और इसके ये जो पेड़ हैं आप नहीं काटेंगे, बाकी आप इस संपत्ति को रख सकते हैं, अपने यूज़ में ले सकते हैं। आप क्या करते हैं, उस संपत्ति के जो पेड़ हैं आपने काट दिए हैं। यहाँ पर जो भी कॉन्ट्रैक्ट किया गया था तो उसके लिए कहा गया था, जो शर्त रखी गई थी उस शर्त को आप तोड़ते हैं, ठीक है, और जैसी बाध्यता है मतलब मैं उसे न्यायालय से पा सकती हूँ, ऐसी जो शर्त लगाई है वो सही है, लीगल है, तो ऐसे मैं फिर मैं न्यायालय के पास जा सकती हूँ कि मैंने इनसे कॉन्ट्रैक्ट किया था कि मेरी जो प्रॉपर्टी है इसकी आप जो क्या करेंगे, मैंने जैसे आपको पट्टे पर दिया था पेड़ नहीं काटेंगे, यदि आपने पेड़ काट दिए हैं तो स्था शाश्वत व्यादेश यहाँ पर दे दिया जाए। फिर से देखते हैं, एग्जाम्पल देखते हैं। ए क्या करता है, बी को अपनी संपत्ति दे देता है ये वाली। उसने क्या कहा कि ये वाली जो पोर्शन है इसमें तुम्हारा अधिकार नहीं होगा और ये जो पोर्शन है पूरे में तुम अपना अधिकार बनाए रख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि इसके तहत कॉन्ट्रैक्ट किया, अब कॉन्ट्रैक्ट किया तो ये जो बी है वो पूरे पे अपना अधिकार बनाए हुए है, तो ये यहाँ पर जा सकता है और न्यायालय से कह सकता है कि इस संपत्ति के लिए हम लोगों ने क्या किया था कि आधे के लिए मैंने इसे हक दिया था, परंतु ये पूरे पे हक जमाए हुए है, तो यहाँ पर शाश्वत व्यादेश दिया जाए और मुझसे इनसे मेरी जो संपत्ति है मुझे वापस दिलाई जाए। इस अध्याय में अंतर्विष्ट या निर्दिष्ट अन्य उपबंधों के अध्ययन, मतलब जो अन्य उपबंध बताए गए हैं इस अध्याय में उनको भी ध्यान में रखा जाएगा। शाश्वत व्यादेश वादी को उसके पक्ष में विद्यमान बाध्यता, उसने जो बाध्यता की थी वादी ने, चाहे वो अभिव्यक्त हो या विवक्षित हो, मतलब उसने जो बाध्यता बताई थी कि आप ऐसा नहीं करेंगे, ठीक है। अब ये अभिव्यक्त या विवक्षित कैसे हो सकती है? उसने अभिव्यक्त मतलब सीधे सीधे तो बता दिया है कि इस जो मकान है इसमें आधा पोर्शन आप लेंगे, आधा नहीं लेंगे। विवक्षित कैसे हो सकती है कि आप उसको मकान को आपको दिया है उसको तोड़ेंगे नहीं। अब कोई अपना मकान इसलिए तो नहीं देता, भले ही वो सीधे सीधे ना कहे कि आप इसकी दीवारें नहीं तोड़ेंगे, परंतु ये क्या होता है, एक विवक्षित तौर पर संविदा होती है कि मैंने आपको संपत्ति पर रहने के लिए दिया है तो आप उसको तोड़ नहीं सकते, तो ये विवक्षित संविदा हो गई। इसको भंग कर निवारण करने के लिए अब सामने वाले पक्षकार ने क्या कर दिया है, भंग कर दिया है, तो उसके निवारण के लिए अनुदत्त किया जा सकता है। न्यायालय फिर यहाँ पर क्या है कि जो परमानेंटली इंजंक्शन है यहाँ पर दे सकता है। दूसरा पॉइंट बताता है, जबकि ऐसा कोई बाध्यता संविदा से उद्भूत होती हो तब न्यायालय अध्याय दो में अंतर्विष्ट नियमों और उपबंधों द्वारा मार्गदर्शित होगा। इसमें यह बताया गया है कि यदि कोई बाध्यता रखी गई है, कोई शर्तें रखी गई हैं, तो उन शर्तों को संविदा से उद्भूत होती है, कोई जो है बाध्यता वो क्या है, संविदा से उद्भूत होती है, तब न्यायालय अध्याय दो में अंतर्विष्ट नियमों और उपबंधों को ध्यान में रखेगा। मतलब यदि क्या है कि जो बाध्यता है जो क्या कराई गई है, जो देखिए कोई शर्त लगाई गई है कि आप इस संपत्ति पर क्या नहीं करेंगे, पेड़ नहीं तोड़ेंगे, इस प्रॉपर्टी को पूरा हिस्सा यूज़ नहीं करेंगे, तो उसको यदि संविदा से उद्भूत हुई है, ठीक है। अब यहाँ पर यदि कोई बाध्यता रखी गई है तो उसके लिए न्यायालय ये देखेगा कि ये जो बाध्यता है वो सही है कि नहीं है। अगर वो सही है तो उसके लिए जो इंजंक्शन है वो दिया जा सकता है, नहीं तो नहीं। अध्याय दो के उपबंधों को ध्यान में रखा जाएगा। मतलब नौ से पच्चीस तक, नौ से पच्चीस तक ये बताया गया है कौन कौन सी संविदा है जिनका जो है पालन, विनिर्दिष्ट पालन कराया जा सकता है, किनका नहीं कराया जा सकता। जैसे हम एग्जांपल देखते हैं कि यदि कोई सिंगिंग करता है तो उसका ये व्यक्तिगत बाध्यता होती है, मतलब ये व्यक्तिगत ये गुण होते हैं व्यक्ति के कि वही गाना गाएगा। अब यदि वो बाध्यता है कि आप इस गाने को गाएंगे, अब यदि वो गाना नहीं गा रहा है तो दूसरे व्यक्ति को यहाँ पर बाध्य नहीं किया जा सकता कि आप यहाँ पर गाना गाएं या नहीं गाएं, ऐसा करने के लिए, ठीक है। तो ये जो बाध्यता है, सीधी बात ये है कि यदि कोई जो है शर्तें लगाई जाती हैं तो उन शर्तों को लगाने के पहले हमें अध्याय दो के उपबंधों को ध्यान में रखना होगा, ठीक है, तभी उसमें जो है इंजंक्शन यहाँ पर दिया जा सकता है। तीसरी बात बताता है, जबकि प्रतिवादी वादी के संपत्ति के अधिकार का या उपभोग पर आक्रमण करे या आक्रमण की धमकी दे तब न्यायालय निम्नलिखित दशाओं में साथ साथ व्यादेश दे सकता है। अब जो प्रतिवादी है, मतलब ए ने यहाँ पर वाद लाया है कि मेरी ये जो संपत्ति है इसे खराब कर रहा है बी, बी धमकी दे रहा है मैं खराब कर दूंगा, तोड़ दूंगा, फोड़ दूंगा, कुछ भी कर दूंगा, तो यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, वाद ला सकता है ए, और उसके लिए यहाँ पर परमानेंटली जो इंजंक्शन है वो दिया जा सकता है। कौन सी सिचुएशन में, जहाँ की प्रतिवादी वादी के लिए उस संपत्ति का न्यासी हो। अब जो प्रतिवादी है वो क्या है, न्यासी था उस संपत्ति का, ठीक है। उस संपत्ति की संरक्षा करने के लिए मैंने आपको देखिए एग्जाम्पल देखते हैं।
ए ने बी से कहा कि मेरी ये जो संपत्ति है, ये जो संपत्ति है इसकी आप रक्षा कीजिएगा और इसमें से आप जो भी किराया आता है, ठीक है, इसमें किराएदार रहते हैं, जो भी किराया आता है उसको आप रखिएगा और फिर आपके बाद जब मेरा पोता सी आ जाएगा तो मेरे पोते सी को आप संपत्ति दे देंगे। परंतु जो बी क्या करता है कि वो अपने यूज़ में ही संपत्ति करने लगता है, अब वो सी को देने की इच्छा नहीं करता यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या है, जो न्यासी है वो यहाँ पर संविदा का भंग कर रहा है, तो भी यहाँ पर जो परमानेंट है वो इंजंक्शन दिया जा सकता है, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे बताया गया है कि जहाँ की उस वास्तविक, जहाँ की उस वास्तविक नुकसान का जो उस आक्रमण द्वारा कारित है या जिसका उस आक्रमण द्वारा कारित होना संभाव्य है, अभिनिश्चित कराने के लिए कोई मानक विद्यमान नहीं है। अब जैसे कि ये है, जैसे कोई अस्थमा का रोगी है, ठीक है, अब अस्थमा का बीमार व्यक्ति है, उसके आसपास क्या है कि कुछ ऐसी फैक्ट्री लगा दी गई है जिससे क्या हो जाता है, धुआँ धुआँ होता है, तो उसको जो अस्थमा का रोगी है उसको इससे एलर्जी है, तो यहाँ पर उसका मानक उसको निर्धारित नहीं किया जा सकता कि इसको कितना कंपनसेशन दिया जा सकता है, तो वहाँ पर भी जो न्यायालय है परमानेंट इंजंक्शन दे सकता है। अगला पॉइंट बताता है जहाँ की वह आक्रमण ऐसा हो कि धन के रूप में प्रतिकर यथायोग्य अनुतोष ना देगा। अब यहाँ पर ये है कि जो धन के रूप में जो अनुतोष यदि दे भी दिया जाएगा तब भी उसका जो पूर्ति है वो नहीं हो पाएगी। जैसे यदि आ, आ, जैसे अपन के फैमिली मेंबर की या फिर अपन के घर वालों की किसी चीज़ से बहुत यादें जुड़ी होती हैं तो अपन लोग भी प्यार करने लगते हैं उन चीज़ों से। कोई घड़ी होती है, कोई घर की चीज़ें होती हैं, अपना पुराना घर है तो उन्होंने कहा कि मुझे अपना घर, वो दादा का घर है, मुझे बहुत पसंद है, मैं उसे नहीं दे सकता। अब जो प्रतिवादी है उसको ख़राब करने की धमकी दे रहा है, तो न्यायालय यहाँ पर क्या है, परमानेंट इंजंक्शन दे सकता है कि भैया इसकी संपत्ति को ख़राब ना किया जाए क्योंकि उसकी उससे भावनाएँ जुड़ी हुई हैं। अगला पॉइंट बताता है जहाँ की व्यादेश न्यासी कार्यवाहियों के बाहुल्य निवारित करने के लिए आवश्यक हो। अब जो काम है यहाँ पर क्या है, न्यायिक कार्यवाही के लिए, ठीक है, बहुत सारे जहाँ की व्यादेश, अब जो व्यादेश इसलिए दिया जाता है न्यायिक कार्यवाही को बाहुल्य निवारित करने के लिए आवश्यक हो, ठीक है, व्यादेश इसलिए दिया जा सकता है जहाँ पर बहुत सारे, ठीक है, बहुत सारी क्या है केस आ सकते हैं, तो उन केसों से बचने के लिए न्यायालय क्या कर सकता है, यदि कोई ऐसी सिचुएशन है जिसमें बहुत सारे केस आ सकते हैं तो न्यायालय क्या करेगा, ऐसे सारे केसों से बचने के लिए एक में ही क्या कर देगा, व्यादेश दे देगा कि ऐसे कार्य को क्या कर दिया, रोक दिया जाए। फिर से देखते हैं, शाश्वत व्यादेश परमानेंटली व्यादेश होता है, मतलब जो कि पूरी डिक्री के बाद दिया जाता है, ठीक है। अब इसमें ये बताया गया है जब निर्णय हो जाता है गुणागुण के आधार पर सुनने के बाद दिया जाता है। अब जो शाश्वत व्यादेश है वो किन आधारों पर दिया जा सकता है, तो पहला आधार ये है कि वादी ने यदि अपनी संपत्ति दी है, मतलब वादी ने कोई अभिव्यक्ति या विवक्षित संविदा की थी, ठीक है, उस अभिव्यक्ति या विवक्षित संविदा को क्या है, प्रतिवादी ने भंग कर दिया है, ठीक है, प्रतिवादी ने यदि भंग कर दिया है तो न्यायालय से यहाँ पर जो है परमानेंटली इंजंक्शन मंगाया जा सकता है, न्यायालय दे सकता है। दूसरी बात बताता है कि जो भी शर्तें रखी गई थी उन शर्तों को अध्याय दो में जो भी बात बताई गई है उनको ध्यान में रखते ही रखा जाना चाहिए, तभी टाइम जो परमानेंटली इंजंक्शन है वो दिया जा सकता है। तीसरी बात बताता है कि यदि जो प्रतिवादी है वो धमकी देता है कि, पहली बात ये बताता है कि प्रतिवादी वादी के लिए उस संपत्ति का न्यासी है। अब वो जो प्रतिवादी है वो धमकी देता है कि मैं आपकी संपत्ति जो है वो ख़राब कर दूँगा, आक्रमण की धमकी देता है, और ठीक है, और जो प्रतिवादी है वो क्या है, न्यासी है, उस संपत्ति का न्यासी, उसको न्यास तौर पर, न्यासी के तौर पर वो संपत्ति दी गई थी कि आप इस संपत्ति की संरक्षा करेंगे, परंतु ये प्रॉपरली आपकी नहीं होगी, पूर्णतः आपकी नहीं होगी, परंतु वो क्या करता है कि उस संपत्ति पर यूज़ ही करने लगता है। तो उस संपत्ति को उस व्यक्ति से मंगाने के लिए यहाँ पर जो न्यायालय वो क्या है, परमानेंटली इंजंक्शन दे देगा। अगली बात बताता है कि अब जो नुकसानी है उसका निर्धारण नहीं किया जा सकता, यदि कोई ऐसी संपत्ति है उसका निर्धारण नहीं किया जा सकता उस नुकसानी का यदि प्रतिवादी कर देगा तो भी यहाँ पर जो परमानेंटली इंजंक्शन है वो दिया जा सकता है। अगली बात बताता है जो सी है वो ऐसा बताता है कि यदि उसका निर्धारण तो किया जा सकता है परंतु उससे पूर्ति नहीं होगी, ठीक है, मतलब धन के रूप में यथायोग्य अनुतोष ना देगा, मतलब यदि धन उसमें दे भी दिया जाए तो फिर भी उसकी पूर्ति नहीं होगी, वो कोई ऐसी बहुमूल्य चीज़ है तो उसके लिए भी जो है परमानेंट इंजंक्शन दिया जा सकता है। अगला पॉइंट बताता है, लास्ट जो पॉइंट है कि जो बहुत सारे केस आने हैं उस केसों से बचने के लिए भी न्यायालय यहाँ पर क्या है, न्यायिक न्यायिक कार्रवाइयों से बचने के लिए भी न्यायालय क्या करेगा कि एक टाइम पीरियड नहीं, सॉरी, यहाँ पर परमानेंटली इंजंक्शन है वो दे देगा। तो I hope so आपको समझ में आ रहा होगा। हमारी जो सेक्शन थर्टी एट है वो कंप्लीट हो गई। अब जो थर्टी नाइन है वो क्या बताता है कि आज्ञापक व्यादेश। अब जो आज्ञापक व्यादेश क्या होते हैं, जबकि किसी बाध्यता के भंग का निवारण करने के लिए कतिपय ऐसे कार्यों का जिनका प्रवर्तन कराने को न्यायालय समर्थ है, पालन विवश करना आवश्यक हो, तब न्यायालय परिवादित भंग को निवारित करने और अपेक्षित कार्यों का पालन विवश करने के लिए भी स्वविवेक में व्यादेश अनुदत्त कर सकेगा। ठीक है, यहाँ पर ये बताया गया है कि किसी कार्य को करने के लिए आपको जहाँ बाध्य किया गया था, ठीक है, आपकी वो बाध्यता की थी कि आपको वो कार्य करना चाहिए, परंतु आपने वो कार्य नहीं किया है, जिसकी वजह से क्या है दूसरे पक्षकार को क्षति हो गई है। तो यहाँ पर न्यायालय क्या करेगा कि वो जो आपने कार्य किया है तो उससे जो भी क्षति हुई है वो क्षति यहाँ पर व्यक्ति को दिलाई जाएगी। जबकि किसी बाध्यता के भंग का निवारण, जो बाध्यता थी उसका भंग कर दिया है, के लिए कतिपय ऐसे कार्यों का जिनका प्रवर्तन कराने को न्यायालय समर्थ है, मतलब न्यायालय को समर्थ होना चाहिए कि वह ऐसा जो रिलीफ दिला सके, पालन विवश करना आवश्यक हो, तब न्यायालय परिवादित भंग को निवारित करने और अपेक्षित कार्यों का पालन विवश करने के लिए भी स्वविवेक में व्यादेश अनुदत्त कर सकता है, मतलब आज्ञापक व्यादेश दे सकता है कि आपको ये कार्य करना ही होगा। इसको हम एक एग्जाम्पल से समझेंगे तो बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। <clears throat> देखिए, जैसे हमने लिमिटेशन एक्ट पढ़ा है, लिमिटेशन एक्ट में क्या होता है कि यदि कोई व्यक्ति है, शायद ट्वेंटी फाइव बात करता है, लिमिटेशन एक्ट में हमने देखा है कि यदि कोई व्यक्ति है पच्चीस तीस साल तक क्या करता है? पच्चीस साल तक यदि प्राइवेट भूमि पर क्या करता है, हवा, पानी, वायु, प्रकाश वगैरह यूज़ करता रहता है तो उस संपत्ति पर उसका अधिकार हो जाता है। मतलब यहाँ से विंडो निकली हुई, यहाँ से कोई एयर ले रहा है, कोई जगह से पानी ले रहा है, ऐसा कुछ यूज़ कर रहा है, प्रकाश यूज़ कर रहा है, हवा ले रहा है, पानी ले रहा है किसी जगह से, पच्चीस साल तक वो कंटिन्यू यूज़ करता है और उसमें कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होती है, मतलब शांतिपूर्ण यूज़ करता है तो उस संपत्ति पर उसका अधिकार हो जाता है ऐसी हवा पानी वगैरह पाने का। ठीक है, यदि ये गवर्नमेंट प्रॉपर्टी होती है तो इसको तीस साल के बाद आपको ऐसा अधिकार मिल जाता है। ट्वेंटी फाइव में देखा है। अब यहाँ पर क्या होता है कि ऐसी जो अधिकार हैं वो ये वाले ये वाले व्यक्ति को मिल चुके हैं, एक ही ये संपत्ति है और यहाँ पर वो क्या कर रहा है, इस रास्ते से जाने का उसे अधिकार मिल गया है, या फिर पानी का, यहाँ पर पानी का सोर्स था तो पानी मिल गया है, यहाँ प्रकाश मिल गया है, यहाँ वायु मिल गई है। ठीक है, अब इससे लगा हुआ एक घर था, ठीक है, ये वाला जो पार्ट है वो प्राइवेट व्यक्ति का था, ठीक है, पच्चीस साल बाद मिला है। अब उसने क्या किया है कि इससे लगे लगा के उसने क्या किया है, एक मिनट, यहाँ पर दीवार खड़ी कर ली है। अब जब उसने दीवार खड़ी कर दी है तो ये जो ए है, ए का क्या हो गया है, हवा पानी वगैरह सब कुछ छिड़ गया है। तो ए यहाँ पर क्या करेगा, न्यायालय में जाएगा, ठीक है, और कहेगा कि ये बी ने क्या किया है कि उसकी जो प्रॉपर्टी थी उस पर जो मुझे अधिकार मिल चुका था, तो अब ये बाध्यता है कि जो मुझे अधिकार मिल चुका है तो उसको मुझे दिया जाए। अब जो बी क्या करता है, बी ने वहाँ से दीवार खड़ी कर दी है जिस वजह से मुझे पानी नहीं मिल रहा है, हवा नहीं मिल रही, कुछ ऐसा यूज़ नहीं मिल पा रहा है। तो फिर न्यायालय यहाँ पर कहेगा कि बी से कहेगा, न्यायालय ऐसा होना चाहिए जो उस बात को, जो यहाँ पर ऐसा रिलीफ देने के लिए सक्षम हो। पहली बात ये बताया गया है। दूसरी बात है कि फिर न्यायालय यहाँ पर बी से कहेगा कि आपने यहाँ पर जो दीवार खड़ी की है उस दीवार को भी आप गिरा दीजिए ताकि इनको जो ए है उसको हवा पानी वगैरह मिल सके। प्लस आपने यदि जो भी क्षति हुई है आपके कारण तो वो क्षति की भी पूर्ति आप ए को कराइए। तो यहाँ पर यही बात बताई गई है कि ए की जो बाध्यता है, ठीक है, जबकि किसी बाध्यता के भंग का निवारण, कोई बाध्यता थी सामने वाले पक्षकार पर, उसके भंग के निवारण के लिए जिसका उसको कार्य किया जाना चाहिए था उसने वो कार्य नहीं किया है, जिससे क्या हो गई है, वो बाध्यता क्या हो गई है, भंग हो गई है। उसे ऐसा कार्य नहीं करना चाहिए था, वहाँ पर दीवार नहीं उठानी चाहिए थी, उसका तो अधिकार हो गया था ए का, ठीक है। तब ऐसा पालन कराने के लिए यदि कोई न्यायालय है वो सक्षम है तो न्यायालय ऐसा क्या करेगा कि वह उस कार्य को भी जो ऐसा हुआ है उसको क्या करेगा कि आप ऐसे कार्य को ख़त्म कीजिए, प्लस आप क्या दीजिए, अनुतोष दीजिए। करने और अपेक्षित कार्यों का पालन विवश करने के लिए, मतलब यहाँ पर विवश किया जा सकता है कि आप उस दीवार को जो आपने दीवार खड़ी कर दी है तो उस दीवार को हटाइए स्वाविवेक से, और व्यादेश अनुदत्त कर सकता है कि आप ऐसा जो कार्य है वो कीजिए। तो ये आज्ञापक व्यादेश ये न्यायालय का स्वाविवेक होता है और इस पर यह बाध्यता होती है कि आपके ऊपर जो बाध्यता थी आपने उसका भंग किया है, तो यदि आपने उसका भंग किया है तो आपको उस भंग के निवारण के लिए आपने जो भी क्षति की है उस क्षति की पूर्ति, जिसका भी ऐसा भंग किया है वो क्षतिपूर्ति करानी होगी। ठीक है, तो हमारे जो थर्टी नाइन है वो कंप्लीट।
अब हम कौन सा फोर्टी देखेंगे। फोर्टी क्या बताता है कि व्यादेश के स्थान पर या उसके अतिरिक्त नुकसानी, मतलब व्यादेश तो दिया जाएगा, उसके अलावा क्या है, नुकसानी भी दिलाई जाएगी फोर्टी के तहत, या उसके स्थान पर भी, व्यादेश के स्थान पर भी नुकसानी दिलाई जा सकती है। पहला पॉइंट बताता है धारा अड़तीस के अधीन शाश्वत व्यादेश के या धारा उनतालीस के अधीन आज्ञापक व्यादेश के। बाद में वादी ऐसे व्यादेश के अतिरिक्त या स्थान पर नुकसानी का दावा कर सकेगा और न्यायालय यदि ठीक समझे तो नुकसानी दिला सकेगा। मतलब ये बताया गया है कि थर्टी एट और थर्टी नाइन है, थर्टी एट में शाश्वत व्यादेश है और जो थर्टी नाइन है वो क्या है, आज्ञापक व्यादेश है। ठीक है, अब यहाँ पर जो थर्टी एट है थर्टी नाइन के तहत क्या है कि जो वादी है वो यहाँ पर नुकसानी के लिए भी वाद ला सकता है उसी वाद में। ठीक है, शाश्वत व्यादेश की और आज्ञापक व्यादेश के साथ साथ क्षति की पूर्ति के लिए भी, मतलब नुकसानी के लिए भी दावा कर सकता है उसी वाद में, और न्यायालय ऐसा यदि ठीक समझेगा तो क्या है, नुकसानी दिला सकेगा दूसरे पक्षकार से। धारा दो, जो धारा दो है वो ये बताती है इस धारा के अधीन नुकसानी का कोई अनुतोष तब तक नहीं दिया जाएगा जब तक कि वादी ने अपने वाद पत्र में ऐसे अनुतोष का दावा ना किया हो। इसमें यह बताया कि यदि कोई ऐसी नुकसानी है, नुकसानी यदि किसी वादी को चाहिए है तो वादी को वो क्या करना होगा कि अपने वाद पत्र में लिखना होगा। यदि उसने वाद पत्र में नुकसानी का जिक्र नहीं किया है कि मुझे जो नुकसानी भी चाहिए है थर्टी एट और थर्टी नाइन के तहत, तो उसे नुकसानी ऐसी नहीं दिलाई जाएगी। वही बात बताई गई है कि ऐसे जो वादी है, वादी को वाद पत्र में बताना होगा कि मुझे जो ऐसी नुकसानी है, नुकसानी भी चाहिए है ऐसे व्यादेश के साथ। इसका जो परंतु है, यदि जहाँ की वाद पत्र में ऐसी किसी भी नुकसानी का दावा ना किया गया हो, वहाँ न्यायालय कार्रवाई के किसी भी प्रक्रम में, इसलिए कि वादी ऐसे दावे को वाद पत्र में अंतर्गत कर सके, वाद पत्र का संशोधन करने के लिए ऐसे निबंधनों पर अनुज्ञा देगा जैसा न्याय संगत हो। अब इसमें जो परंतु है वो ये बताता है कि यदि कोई, देखिए सेकंड क्लॉज था वो ये बता रहा था कि यदि वादी को क्या चाहिए, नुकसानी चाहिए तो उसे अपने वाद पत्र में लिखना होगा, परंतु यदि वो भूल जाता है तो उसी के लिए यहाँ पर एक तरीके का रिलीफ दिया गया है, उसके लिए सुविधा दी गई है कि वादी यदि ऐसे वाद पत्र में लिखना भूल जाता है कि मुझे ऐसी नुकसानी भी चाहिए है, तो वो अपने वाद पत्र में न्यायालय से आवेदन करेगा कि किसी भी प्रक्रम में न्यायालय उसका वाद के किसी भी प्रक्रम में एक्सेप्ट कर सकेगा, जो भी शर्तें न्यायालय बताएगा उन शर्तों के अधीन, और न्यायालय कहेगा कि ऐसे वाद पत्र में जो आपने दिया था उसमें नुकसानी के लिए वाद में नहीं कहा था, तो आप इसमें नुकसानी के लिए कह सकते हैं, मतलब ऐसे संशोधन के लिए न्यायालय यहाँ पर आज्ञा दे देगा। थर्ड पॉइंट है वो ये बताता है वादी के पक्ष में विद्यमान बाध्यता के भंग का निवारित करने के लिए वाद की खारिजी ऐसे भंग के नुकसानी का वाद लाने के उसके अधिकार को वर्जित करेगी। इसमें ये बताया गया है कि यदि जो ऐसा वादी है, ठीक है, वादी वाद लाया था थर्टी एट और थर्टी नाइन के तहत, ठीक है, उसने क्या किया था, उसने कहा था कि मुझे थर्टी एट के तहत क्या है व्यादेश दिया जाए या फिर थर्टी नाइन के तहत व्यादेश दिया जाए।
अब उसे थर्टी एट और थर्टी नाइन के तहत व्यादेश तो नहीं मिला है। अब जब न्यायाधीश व्यादेश नहीं मिला है तो वो नुकसानी के लिए भी यहाँ पर वाद नहीं लाया जा सकता। मतलब उसको, उसके जो वाद है उसको खारिज कर दिया गया है तो उसको फिर नुकसानी भी नहीं दिलाई जाएगी, क्योंकि यहाँ पर नुकसानी तो अतिरिक्त में दिलाई जा रही थी। ठीक है? तो फ़र्स्ट पॉइंट हमारा फोर्टी का फिर से देखते हैं। फ़र्स्ट पॉइंट बोलता है कि यदि कोई व्यक्ति है जो थर्टी एट और थर्टी नाइन के तहत, यदि थर्टी एट के तहत या थर्टी नाइन के तहत यदि कोई व्यादेश प्राप्त करता है तो उसके साथ साथ सेकंड क्लॉज बताता है कि वह ऐसी नुकसानी को भी प्राप्त कर सकता है अपने वाद पत्र में लिखकर कि मुझे नुकसानी चाहिए जो मेरे सामने वाले पक्षकार द्वारा मेरे को हुई है। परंतु है वो ये बताता है कि यदि वाद पत्र में वादी लिखना भूल जाता है कि मुझे नुकसानी चाहिए है तो उसको संशोधन करने को न्यायालय आज्ञा दे सकती है कि आप ऐसे संशोधन कर लीजिए और आप इसमें नुकसानी मंगा सकते हैं। थर्ड पॉइंट है वो ये बताता है कि यदि जो वादी है उसके जो बाध्यता का भंग किया है, सामने वाले पक्षकार ने जो बाध्यता थी उसके ऊपर कोई कार्य करने की बाध्यता थी उसने नहीं किया है तो जिस वजह से वाद की खारिजी ऐसे भंग के कारण नुकसानी के बाद वादी के पक्ष में विद्यमान बाध्यता के भंग को निवारित करने के वाद की खारिजी मतलब न्याय जो वादी है वो ला वादी है वो न्यायालय में केस लगाता है कि सामने वाले पक्षकार ने क्या किया है, बाध्यता थी उसके ऊपर उसने उसका भंग किया है, परंतु न्यायालय को नहीं लगता कि इसने ऐसा कोई भंग किया है तो न्यायालय को वादी का यहाँ पर जो वाद है वो सही नहीं लगता, इस वजह से वो वादी का वाद खारिज कर देता है। तो जब वादी का वाद खारिज हो गया है तो यहाँ पर नुकसानी के लिए विवाद लाने का अधिकारी नहीं होगा। I hope so आपको समझ में आ रहा होगा। हमारा फोर्टी कंप्लीट होता है। अब हम फोर्टी वन देखते हैं। अब देखते हैं फोर्टी वन को। फोर्टी वन में बताया है कि जो व्यादेश हैं उन्हें कब नामंजूर किया जा सकता है, मतलब जो न्यायालय है उन्हें मना कर देगा व्यादेश देने से, वो कौन सी सिचुएशन होंगी। तो फोर्टी वन में ग्यारह ग्राउंड्स बताए गए हैं, इलेवन ग्राउंड्स यहाँ पर बताए गए हैं। बाकी और भी चीज़ों में यदि उसे लगता है तब भी मना कर सकता है, और यहाँ पर ग्यारह प्रकार के तो बताए ही गए हैं। तो पहला हम देखते हैं कि कोई व्यादेश अनुदत्त नहीं किया जा सकता वाद जिसमें, पहला वाला हम देखेंगे जो न्यायालय संबंधी कार्यवाही होती है, तो देखते हैं जो ई वाला पॉइंट है वो बताता है कि वाद जिसमें व्यादेश ईप्सित हो, संसित किए जाने के समय लंबित किसी न्यायिक कार्यवाही के अभियोजन से किसी व्यक्ति को अवरुद्ध करने के लिए जब तक कि ऐसा अवरोध कार्यवाहियों के बाहुल्य को निवारित करने के लिए आवश्यक ना हो। इसमें यह बताया गया है यदि ऐसी कार्यवाही, बहुत सारी कार्यवाहियों की बहुलता, मतलब यदि कार्यवाही की बहुलता होती तो उसके निवारण के लिए यदि व्यादेश देना है तब दे सकते हैं, परंतु इसमें यह बात बताई गई है यदि कोई व्यादेश है, जैसे कि एक व्यक्ति ने यहाँ पर चेक दिया, ए ने बी को चेक दिया, अब ए के अनादरण हो गया, वो चेक हो गया, क्या हो गया, बाउंस हो गया। बी को जिसे पैसे मिलने थे वो इसलिए चेक दिया गया था ताकि जो उसके ऊपर जो दायित्व, जो लाइबिलिटी बनती है वो ख़त्म की जा सके। ए ने बी से पैसे लिए होंगे जिस वजह से उसने चेक दे दिया।
अब वो अनादरण हो गया। अनादरण हमने देखा है सेक्शन में पिछले वाले, उसमें बताया गया था कि अनादरण दो प्रकार से होता है, या तो उसमें संदाय नहीं होता है या फिर उसमें पैसे की कमी होती है। तो ये सब कारण की वजह से क्या हो जाता है, जो चेक वो बाउंस हो जाता है। सीधी बात यदि हम देखते हैं कि यदि जो चेक है वो बाउंस हो गया है, ठीक है, अब उसके लिए यदि जो चेक है वो बाउंस हो गया है, फिर यदि आप क्या करते हैं कि आप कहते हैं कि जिस व्यक्ति का चेक बाउंस हो गया है उस व्यक्ति को, ठीक है, जिसकी वजह से वो यहाँ पर व्यादेश लाए, न्यायालय के पास जाए कि व्यादेश दिया जाए और इसको वाद लाने से मना कर दिया जाए, तो न्यायालय यहाँ पर वाद लाने के अधिकार को थोड़ी रोकेगी। तो इसमें यही बताया गया है कि यदि कोई कार्रवाई न्यायालय में चल रही है और यदि वो न्यायालय में कार्रवाई चल रही है और फिर उसको पूरी तरीके से एग्जीक्यूट कराने के लिए यदि आप व्यादेश लाते हैं तो ऐसा जो व्यादेश है वो नहीं दिया जाएगा जब तक कि कार्रवाइयों की बहुलता को रोकने के लिए ऐसा व्यादेश ना दिया जाता हो। फिर से एक एग्जाम्पल देखेंगे, इसमें ये बताया गया है कि जैसे ए ए और बी के बीच में क्या था, विवाद था। किस बात को लेके विवाद था, किसी संपत्ति को लेके विवाद था। जैसे ए है और बी है, ए कहता है कि मेरी ये संपत्ति है, बी कहता है मेरी ये संपत्ति है, ठीक है। न्यायालय ने यहाँ पर डिक्लेयर कर दिया है कि ये जो संपत्ति है वो किसकी है, ए की है। अब जैसे ही संपत्ति ए को मिल जाती है, यहाँ पर तो डिक्री मिल गई है, अब एग्जीक्यूशन भी तो कराना होगा। मतलब यदि कब्जा बी के पास है तो वो कब्जा न्यायालय किसको, ए को दिलाएगा। यहाँ पर अभी कब्जा किसके पास है, बी के पास है संपत्ति का। तो अब यदि जो कब्जा दिलाना है, देखिए यहाँ पर जो कार्रवाई है वो चल रही है, ठीक है, न्यायालय में एक कार्रवाई चल रही है, बात लंबित है। अब यहाँ पर एक तरीके से निर्णय आ गया है, पर फिर भी उसका निष्पादन कराना है। तो अब इसको निष्पादन कराने के लिए यदि यहाँ पर न्यायालय में जो ए है, ए को तो यहाँ पर संपत्ति मिल गई, अब जो बी है वो कहता है कि ए को यहाँ पर रोक दिया जाए, व्यादेश लगा दिया जाए ताकि ए जो है उस संपत्ति का निष्पादन ना करा सके। अब जो कि यहाँ पर न्यायालय ने एक बार निर्णय दे दिया गया है, उसके उसके फेवर में जो निर्णय हो गया है, ठीक है, पहली बात तो यह है कि यहाँ पर उसके किसी व्यक्ति के फेवर में निर्णय हो गया है, फिर उसी कार्य को रोकने के लिए, मतलब उसी न्यायिक कार्रवाई को रोकने के लिए आपने क्या किया है, व्यादेश लाते हैं, तो ऐसा न्यायालय यहाँ पर नामंजूर कर देगा, मतलब उसे स्वीकार नहीं करेगा और ऐसे व्यादेश को कहेगा कि हम ऐसा व्यादेश नहीं लगाएँगे, ठीक है। जब तक कि ऐसी बहुत सारी कार्रवाई यदि होती हैं, बहुत सारी कार्रवाई मतलब बहुत सारे वाद लाने हैं, तो उन वादों से बचने के लिए यदि एक कार्रवाई है तो यहाँ पर लगा सकता है, परंतु बहुलता है यदि कार्रवाई की तो यहाँ पर उसके बचने के लिए यहाँ पर व्यादेश लगाया जा सकता है, अन्यथा नहीं। इसमें दूसरा पॉइंट बताता है, जो किसी किसी न्यायालय जो उससे अधीनस्थ नहीं है, जिससे अनुतोष इप्सित है, मैं किसी कार्रवाई संस्थित या अभियोजित करने से किसी व्यक्ति को अवरुद्ध करने के लिए। अब कोई व्यक्ति है वो कहता है कि देखिए ए है, एक मिनट, यहाँ पे क्या है, ए ए जो व्यक्ति है वो क्या कहता है बी से कि अब न्यायालय में जाता है और क्या कहता है कि अधीनस्थ वाले न्यायालय में, ठीक है, अधीनस्थ वाले न्यायालय में बी को वाद लाने का जो अधिकार है वो वहाँ पर, देखिए जो ए है वो बड़े हायर कोर्ट में जाता है और उस कोर्ट से कहता है कि जो बी है, बी को ऐसा व्यादेश लगाइए कि बी जो है जो निम्नतर वाला मतलब निचला कोर्ट है उस कोर्ट के पास यहाँ पर अपने अधिकार के लिए वाद ना ला सके। तो न्यायालय यहाँ पर ऐसा जो व्यादेश है वो नामंजूर कर देगा कि वो जहाँ पर जहाँ पर उसे वाद लाने का अधिकार है तो वहाँ पर उसे वाद लाने का अधिकार बना रहेगा। अब उसको आप व्यादेश लाकर मना नहीं कर सकते हैं कि आप वहाँ पर व्यादेश दे दीजिए ताकि वो व्यक्ति जो सामने वाला व्यक्ति है वाद संचित ना कर सके। तीसरी बात बताती है विधायी निकाय के आवेदन करने के लिए, यदि विधायी निकाय के जो विधायी निकाय है, विधा, विधायी निकाय है, उसको यदि आवेदन करना है तो उसके लिए यदि अवरुद्ध करने के लिए कि कोई व्यक्ति विधायी निकाय में आवेदन ना कर सके, इसके लिए व्यादेश लगाया जाए तो न्यायालय यहाँ मना कर देगा। फोर्थ पॉइंट भी ये बताता है कि दांडिक मामला, अब यदि कोई दांडिक मामला है तो दांडिक मामले में भी यहाँ पर ये बताया गया है यदि कोई दांडिक मामला है, अब जैसे किसी ने किसी के साथ क्राइम कर दिया है, अब क्राइम कर दिया है तो ऐसा कोई व्यादेश कोई व्यक्ति नहीं ला सकता है कि सामने वाला व्यक्ति जो है वो वाद का अधिकारी नहीं है, तो यहाँ पर वो वाद लाने का अधिकारी है, न्यायालय उसको ऐसे व्यादेश लाने की इजाज़त नहीं देखता। जो ई पॉइंट है वो ये बताता है किसी संविदा के भंग को निवारित करने के लिए जिसका पालन विनिर्दिष्ट प्रवर्तित नहीं है। अब जिसका पालन, देखिए कोई संविदा है उसके भंग को निवारण करने के लिए जिसका जो है पालन विनिर्दिष्ट प्रवर्तन नहीं है, जिसका जो है विनिर्दिष्ट पालन कराया जा सकता है, ठीक है, जिस संविदा का विनिर्दिष्ट पालन कराया जा सकता है तो न्यायालय उसमें व्यादेश नहीं देगा। वो ये कहेगा कि यदि उसका विनिर्दिष्ट पालन कराया जा सकता है तो उसका विनिर्दिष्ट पालन कराया जाए, ठीक है। अगला पॉइंट बताता है किसी कार्य को जिसके बारे में युक्तियुक्त तौर पर यह स्पष्ट ना हो कि यह उपताप न्यूसेंस हो जाएगा, उपताप न्यूसेंस के आधार पर निवारित करने के लिए यहाँ पर यह बताया गया है कि यदि कोई संविदा है, ठीक है, जिससे किसी व्यक्ति को लगता है कि न्यूसेंस हो जाएगा, ठीक है, परंतु उससे कोई न्यूसेंस हुआ नहीं है। जैसे यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर क्या है कि जो ए है वो न्यायालय में बात लाता है कि मेरे पास जो यहाँ पर जो मेरे यहाँ पर आसपास क्या हुआ है, यहाँ पर एक पार्क बना हुआ है, वहाँ पर न्यूसेंस होता है। न्यूसेंस कैसा होता है कि बच्चे आते हैं, खेलते हैं, कूदते हैं तो आवाज़ होता है। तो इस प्रकार से न्यायालय को यदि लगता है कि न्यूसेंस हो रहा है तभी व्यादेश देगा, अन्यथा वो जो है उसे लगता है कि न्यूसेंस नहीं हो रहा है तो यहाँ पर व्यादेश नहीं देगा। अगला पॉइंट जो है वो ये बताता है किसी चालू रहने वाले भंग जिसमें वादी उपमत हो गया है और निवारित करने के लिए। अब इसमें ऐसा है कोई अपकृत है जो चालू रहने वाला भंग है, मतलब कोई कंटिन्यू ऑफेंस हो रहा है। जैसे हम एग्जांपल देखें कि एक की कोई संपत्ति थी, ए की कोई संपत्ति थी, वहाँ पर क्या होता है कि वो व्यक्ति जो ये संपत्ति है ए की, ठीक है, अब इस संपत्ति पर ए का अधिकार है, अब बी उसका सामने वाला व्यक्ति उसके जो सामने रह रहा था, अब बी क्या करता है, उस संपत्ति पर कुछ टाइम ऐसे ही घूमने उमने जाने लगता है, फिर धीरे धीरे उसमें घास उगाता है, फिर उसमें धीरे धीरे फसल उगाने लगता है, ठीक है। अब जब फसल उगई, सब कुछ हो गया, अब जो ए है, अब ए को होश आया कि मेरी ये जो संपत्ति है, मेरी संपत्ति पर बी क्या कर रहा है कि यहाँ पर फसल उगा रहा है, ये पूरी तरीके से अपना बना रहा है, तो फिर यहाँ पर जो ए है फिर वो बात लाने जाता है न्यायालय में, कहता है कि मुझे व्यादेश दिया जाए, तो न्यायालय यहाँ पर मना कर देगा कि यदि आपकी आंखों के सामने सब कुछ हो रहा था, न्यूसेंस हो रहा था, आपकी आंखों के सामने जो है अपकृत्य हो रहा था, ठीक है, कार्य होता जा रहा था, तब आपने कुछ नहीं कहा, आज आपको याद आ गई, तो यहाँ पर फिर जो है व्यादेश नहीं दिया जाएगा। अगला पॉइंट बताता है कि जब सामान्यतः प्रभावकारी अनुतोष कार्यवाही के किसी भी अन्य प्रायिक ढंग द्वारा निश्चित तौर पर अभिप्राप्त किया जा सकता हो सिवाय न्यास भंग की दशा में, तो व्यादेश दिया जा सकता है। अनुतोष कार्यवाही के किसी अन्य प्रायिक ढंग द्वारा निश्चित तौर पर अभिप्राप्त किया जा सकता है, मतलब कोई अनुतोष है, ठीक है, उसे अन्य तरीके से यदि प्राप्त किया जा सकता है, ठीक है, अब कोई अनुतोष है, कोई रिलीफ है, उसे अन्य तरीके से प्राप्त किया जा सकता है, परंतु वो क्या है, न्यास भंग ना हो तो उसमें व्यादेश दिया जा सकता है, वरना उसमें व्यादेश नहीं दिया जा सकेगा, ठीक है। अगली बात यहाँ पर बताता है कि यदि उससे किसी अवसंरचना परियोजना की प्रगति या पूरा होने में अड़चन आती है या विलंब होता है अथवा उससे संबंधित सुसंगत संविदा की सतत व्यवस्था में या ऐसी परियोजना की विषय वस्तु होने के कारण सेवाओं में हस्तक्षेप होता है, में व्यादेश नहीं मिलेगा। ये पता है, ये अमेंडमेंट हुआ था एक अक्टूबर 2018 का अमेंडमेंट है। इसमें अवसंरचना परियोजना संबंधित जो है वो सरकार है, कोई कार्य करती है, ठीक है। अब यहाँ पर यदि आपकी प्रॉपर्टी ले ली गई है, तो जैसे यदि आपकी प्रॉपर्टी ले ली गई है, कई बार हम देखते हैं कि बहुत सारे लोगों की प्रॉपर्टी लेते हैं, यहाँ पर रेल लाइन निकलना है, यहाँ पर क्या बोलते हैं कि यहाँ पर पब्लिक के लिए क्या बनना है, स्कूल बनना है, कुछ अस्पताल बनना है, तो ऐसे क्या है कि लोगों की प्रॉपर्टी ले ली जाती है, ठीक है। स्थावर संपत्ति जो ज़मीनें ले ली जाती हैं तो उसके लिए मुआवजा दिया जाता है। अब यदि देखिए, हम जानते हैं कि ये जो पूरी प्रॉपर्टी है ये किसकी है, ये राज्य की संपत्ति होती है, उसके बाद हम इसे खरीदते हैं तो उसके बाद हमारा हक होता है, परंतु पहला हक किसका होता है, राज्य का होता है। अब यदि राज्य अपने उसी के हित के लिए, उस राज्य के हित के लिए, मतलब पब्लिक के हित के लिए उस संपत्ति को यूज़ करती है, तो उसके लिए तो आपको प्रॉफिट दे रही है। अब यदि ऐसे में आप क्या कहते हैं कि मुझे मेरी संपत्ति चाहिए है, तो भी उसके लिए व्यादेश नहीं दिया जा सकेगा, ठीक है। मतलब यदि आपकी पब्लिक के लिए जो संपत्ति है वो चली गई है, उसके लोग के हित के लिए चली गई है, तो ऐसी संपत्ति के रोकने के लिए भी व्यादेश नहीं दिया जा सकता है। अब जो अगला पॉइंट है आई है वो बताता है जब वादी या उसके अभिकर्ता या आचरण ऐसा है कि न्यायालय की सहायता से उसे निरर्थित कर दे। स्वच्छ हाथ का यहाँ पर सिद्धांत करता है। जैसे वादी है, वादी यहाँ पर कहता है कि न्यायालय से कहता है कि मुझे जो है व्यादेश दिया जाए, ये सामने वाले पक्षकार ने यहाँ पर अपने जो कर्तव्य है उसका पालन नहीं किया है। इसको देखते हैं कि ए और बी के बीच में एक संविदा हुई थी, ठीक है, ए और बी के बीच में यहाँ पर संविदा हुई थी। ए ने कहा था कि तुम मुझे पाँच बोरे गेहूँ देना, ठीक है, मैं तुम्हें पाँच हज़ार रुपये दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, ए है, ए ने यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये नहीं दिए और वो न्यायालय में जाता है और कहता है कि मुझे क्या किया जाए। ए या उसका अभिकर्ता कहता है कि मुझे जो है वो व्यादेश दिया जाए, ये संपत्ति, ये जो गेहूं है मुझे गेहूं दिए जाएं, बी के द्वारा मुझे दिलाए जाएं। तो गलती यहाँ पर ए की है क्योंकि ए यहाँ पर पैसा नहीं दे रहा है तो उसको गेहूं कैसे मिल जाएंगे, मतलब वो खुद कार्य करने के लिए सक्षम नहीं है, कार्य नहीं कर रहा है, मतलब आप ही की गलती है यहाँ पर, तो भी न्यायालय यहाँ पर व्यादेश नहीं देगा। और जब वादी का मामला में कोई व्यक्ति हित ना हो, अब वादी कोई ऐसा व्यक्ति है जैसे दो व्यक्ति में झगड़ा होता है कि मेरी संपत्ति जो है, मेरी संपत्ति, ये मेरी संपत्ति है, ये मेरी संपत्ति है। अब जिसकी संपत्ति है वो यहाँ पर वाद नहीं लाता है, थर्ड पर्सन है वो कहता है कि ये संपत्ति उनकी है इसलिए मैं वाद लाता हूँ। तो जब आपका उसमें व्यक्तिगत हित नहीं है तो भी आप यहाँ पर व्यादेश के लिए जो है वो वाद नहीं ला सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ग्यारह ग्राउंड देखे हैं कि कौन-कौन सी ऐसी सिचुएशन होंगी जब न्यायालय यहाँ पर आपको क्या कर देगा, यहाँ पर जो व्यादेश है उसको नामंजूर कर देगा। तो पहली बात बताई गई है कि जब कोई व्यक्ति है, एक वाद की, वाद क्या है न्यायालय में लंबित है और उसी वाद के एक वाद न्यायालय में लंबित है और उसका निपटारे के लिए पूर्ण तरीके से निपटारे के लिए आप उसमें उसी को अवरुद्ध करने के लिए वाद लाते हैं कि व्यादेश लगाया जाए, तो न्यायालय यहाँ पर आपको क्या है अथॉरिटी नहीं देगा, मतलब व्यादेश नहीं लगाएगा। दूसरी बात बताता है कि यदि किसी व्यक्ति को ये कहा जाता है कि आप निचले कोर्ट में वाद नहीं लाएंगे तो भी आपको व्यादेश नहीं दिया जाएगा, जो भी व्यक्ति ऐसा वाद लाता है। तीसरा बताता है कि यदि कोई व्यक्ति कहता है कि आप विधायी निकाय है वहाँ पर आवेदन नहीं करेंगे तो भी व्यादेश जो है मंजूर नहीं किया जाएगा। ठीक है, जो हमने थर्ड पॉइंट देखा है तो उसमें विधायी निकाय की बात हुई है, ठीक है, लेजिस्लेटिव बॉडी होती है जो, ठीक है। अब जो अगला पॉइंट है, जो डी पॉइंट है, वो दांडिक मामले में यदि कोई दंड मिलना है किसी ऐसे मामले में और वहाँ पर आप क्या करते हैं कि आप दांडिक मामले में वाद लाने के अधिकार को रोकना चाहते हैं कि सामने वाला जो पक्षकार है वो वाद ना लाए, तो भी यहाँ पर जो है व्यादेश नहीं दिया जाएगा। जो ई पॉइंट है वो ये बताता है कि जैसे संविदा भंग को निवारित करने के लिए विनिर्दिष्ट प्रवर्तन नहीं कर, देखिए संविदा के भंग को निवारित करने के लिए जो संविदा है उसके भंग को निवारण के लिए जिसका पालन विनिर्दिष्ट प्रवर्तन नहीं है, जिसका जो है विनिर्दिष्ट प्रवर्तन नहीं है, मतलब जिसका विनिर्दिष्ट पालन किया जा सकता है, ठीक है, तो उसका आप विनिर्दिष्ट पालन करा लीजिए, यहाँ पर व्यादेश के लिए न्यायालय यहाँ पर मंजूरी नहीं देगा। अगला पॉइंट है वो ये बताता है कि न्यूसेंस है, आपको लगता है कि यहाँ पर न्यूसेंस है परंतु वास्तविक में वहाँ पर न्यूसेंस नहीं हो रहा है, तो भी यहाँ पर न्यायालय जो है वो क्या है कि आपको अथॉरिटी नहीं देगा कि व्यादेश के लिए वो हामी नहीं भरेगा। अगला पॉइंट है वो ये बताता है कि चालू रहने वाला कोई अपकृत्य है, ठीक है, कोई चालू रहने वाले भंग हैं, ठीक है। अब आपके सामने ही आपकी प्रॉपर्टी को छीना जा रहा था, धीरे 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 उसी पे काम हो रहा था, पहले आपने कुछ नहीं कहा, बाद में कहते हैं तो न्यायालय व्यादेश नहीं देगा। अगला पॉइंट बताता है कि देखिए अनुतोष कार्रवाई के किसी अन्य प्रायिक ढंग द्वारा निश्चित तौर पर प्राप्त किया जा सकता है। जो अनुतोष है, रिलीफ है, कहीं अन्य प्रकार से प्राप्त किया जा सकता है, परंतु वो क्या है, न्यास भंग की दशा में ना हो तो फिर उसमें व्यादेश नहीं दिया जाएगा। न्यास भंग है तो उसमें जो है व्यादेश दिया जा सकता है। अगला पॉइंट है जो हमारा एक अक्टूबर 2018 के अमेंडमेंट से जुड़ा है। इसमें ये बताया गया है कि अवसंरचना परियोजना से संबंधित किसी कार्य के लिए आप गवर्नमेंट आपकी प्रॉपर्टी लेती है तो उसको आप ये नहीं कह सकते कि मुझे मेरी प्रॉपर्टी चाहिए, तो उसके लिए भी यहाँ पर व्यादेश नहीं लाया जा सकता। अगला पॉइंट ये बताता है कि यदि कोई वादी है जो वाद लाता है वो खुद ही उसकी गलती ज़्यादा है उस संविदा में, तो भी उसको जो है व्यादेश नहीं दिया जाएगा। और जो लास्ट पॉइंट है वो ये बताता है कि यदि आपका उसमें व्यक्तिगत हित नहीं है, मतलब दूसरे दो लोगों की लड़ाई है, तीसरे आप हैं, आपका उनसे ना मतलब है ना उनसे मतलब है, आप कहते हैं कि उन दोनों में झगड़ा हो रहा है संपत्ति के लिए, तो न्यायालय आपको व्यादेश नहीं देगा, जिसकी संपत्ति है भैया वही आए ना। तो हमारा ये फोर्टी वन यहाँ पर कंप्लीट होता है। अब हम फोर्टी टू लास्ट सेक्शन देखते हैं। अब हम कौन सा देख रहे हैं, सेक्शन 42 देख रहे हैं। ये हमारा लास्ट सेक्शन है। तो धारा 41 के खंड ड़ा में अंतर्विष्ट किसी बात के होते हुए जहाँ की संविदा के किसी निश्चित कार्य को करने का सकारात्मक करार है और उसी के साथ किसी निश्चित कार्य को न करने का अभिव्यक्ति या विवक्षित नकारात्मक करार समाविष्ट हो, वहाँ यह परिस्थिति की न्यायालय का सकारात्मक करार का विनिर्दिष्ट पालन विवश करने में असमर्थ है। न्यायालय को नकारात्मक करार पालन का व्यादेश अनुदत्त करने से प्रवृत्त नहीं करेगी, परंतु यह तब जबकि वादी संविदा से पालन में जहाँ तक वह उसके लिए आबद्ध करे असफल रहा हो। इसमें यह बताया गया है जो 41 है, पहली बात तो इसमें यह बताया गया है कि 41 में जो ये राह में कोई भी बात लिखी हो उसके होते हुए भी, मतलब ये कहता है 42 कहता है मुझे 41 में कुछ भी लिखा उससे कोई मतलब नहीं है, यहाँ पे जो लिखा है वो सर्वोपरि है, वो सबसे बड़ा है, ठीक है। अब यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल से समझेंगे कि ए और बी, ठीक है, ए और बी है। ए ने कहा था कि मेरी बेटी की शादी है तो आप आइएगा और यहाँ पर क्या कीजिएगा, सिंगिंग कीजिएगा, ठीक है। बी से कहा है तो मैं आपको क्या दे दूंगा, कुछ अमाउंट रख दिया, बीस हज़ार दे दूंगा, दो लाख दे दूंगा, कितना भी दे दूंगा, तो इस स्थान पर आप आना और मेरी बेटी की शादी में यहाँ पर गाना गाना। अब यहाँ पर क्या है कि ये सकारात्मक करार है। अब जैसे उसने ए ने बी से कहा है कि आप यहाँ पर आना और हमारी बेटी की शादी में जो है गाना गाना। अब कौन सी तारीख को, सात तारीख को, सात मई को हमारी बेटी की जो है शादी है, उसने ये भी बोल दिया। अब सात मई को आना, तो उसने एक तरीके से ये कहा है कि सात बजे से यहाँ पर प्रोग्राम स्टार्ट होगा तो आप सात बजे ही आ जाना।
तो ये अब जैसे उसने बुलाया है, उसने ये कह दिया है, प्लस उसने ये भी कह दिया है कि आप सात तारीख को कहीं और मत जाइएगा, मेरे ही यहाँ आइएगा और मेरे यहाँ सिंगिंग कीजिएगा। वो कहता है कि डन है और मैं आ जाऊँगा। अब यहाँ पर उसने अभिव्यक्त तौर पर कह दिया है कि आप कहीं और मत जाइएगा। अब अभिव्यक्त तौर पर तो यहाँ पर हो गया है, एक्सप्रेसली हो गया है, इम्प्लाइडली क्या होगा, विवक्षित तौर पर संविदा कैसे होगी? जैसे ए ने बी से कहा है कि आप मेरी यहाँ पर आना और गाना गाना, परंतु उसने ये नहीं कहा कि आप कहीं और नहीं जाना। जब उसने ये कहा कि सात मई को मेरे यहाँ आना, सात बजे से गाना गाना, तो उसे और कुछ कहने की ज़रूरत भी नहीं है कि आप सात तारीख को कहीं और नहीं जाना। मतलब उसने ये बता दिया है कि आपको इस तारीख को आना है, तो ये एक तो या तो उसने स्पष्टतः कह दिया है कि आप इस जगह पर आएँगे तो ये अभिव्यक्त तौर पे हो गया कि आप अन्य जगह नहीं जाएँगे। अगर उसने ये नहीं भी कहा है कि आप अन्य जगह नहीं जाएँगे, परंतु उसने ये कहा है कि उस टाइम पर आप हमारे पास होंगे, तो सीधी बात है कि हम उस टाइम पर दूसरे के यहाँ नहीं होंगे। अब उसने सकारात्मक कार्य करने के लिए कहा है, ए ने बी से कहा था कि यहाँ पर मेरे यहाँ पर गाना गाना। अब जो बी है वो क्या कहता है कि मैं आपके यहाँ सात तारीख को गाना गाने नहीं आ पाऊँगा, ठीक है, क्योंकि मुझे सी के पास गाना गाने के लिए जाना है। अब यहाँ पर यही बात की गई है कि जहाँ ए बी में संविदा हो गई है, संविदा होने के बाद यहाँ पर क्या हुआ है कि ए ने कहा था बी से कि आप मेरे यहाँ आना, गाना गाना, यहाँ पर संविदा हो गई। अब जो बी है वो कहता है मैं आपके यहाँ गाना नहीं गाऊंगा, सी के यहाँ गाना गाने जाऊँगा। तो यहाँ पर उसने सकारात्मक करार किया था, तो न्यायालय ये तो इसकी व्यक्तिक गुण है। पहली बात तो ये है कि जो बी है, बी का यहाँ पर व्यक्तिक गुण है, वो उसका गाना गाना उसका खुद का है, किसी और से तो गाना गवाया नहीं जा सकता। तो अब यहाँ पर बी को जो है बाध्य नहीं किया जा सकता कि आप जाके सी के यहाँ पर, ए के यहाँ पर, सॉरी, बी को यहाँ बाध्य नहीं किया जा सकता कि आप ए के यहाँ पर जाकर गाना गाइए। अब सकारात्मक कार्य करने के लिए तो यहाँ विवश नहीं किया जा सकता, परंतु न्यायालय ये कह सकता है कि अगर आप ए के यहाँ जाकर गाना नहीं गा सकते तो आपके ऊपर ये बाध्यता है कि आप सी के यहाँ भी सात मई को जाकर गाना नहीं गाएंगे। मतलब सकारात्मक करार करने के लिए जहाँ बाध्य नहीं किया जा सकता है तो वहाँ न्यायालय को ये अधिकार होगा कि वहाँ नकारात्मक करार, वो ऐसा कार्य कह दे कि जो आप मतलब यहाँ नहीं कर पा रहे हो तो दूसरी जगह भी नहीं करोगे, क्योंकि यहाँ करने के लिए तो आपको बाध्य नहीं किया जा सकता, परंतु कहीं अन्य जगह का आप काम करेंगे तो वहाँ आपको करने के लिए बाध्य किया जा सकता है। अब इसमें परंतु है, परंतु ये बात बताता है कि परंतु यह तब जबकि वादी संविदा के पालन में, अब जो वादी है उसने संविदा के पालन में जहाँ तक वह उसके लिए आबद्ध करे असफल रहा हो, वादी ने क्या किया है उसकी संविदा के पालन में जहाँ तक उसका पालन करने के लिए वो बाध्य है वो असफल रहा हो, तब की ये बाध्य है। ठीक है, तो हमने ये देख लिया है कि सीधी सी बात हमें यही देखना है कि यदि कोई टीचर है, ठीक है, टीचर से हमारी संविदा होती है कि हम आपको बीस हज़ार रुपये देते हैं, आप मुझे पढ़ाइएगा, ठीक है, जो टीचर है, टीचर का किसी गवर्नमेंट जॉब में सिलेक्शन हो जाता है, अब वो क्या करता है कि अब वो हमें नहीं पढ़ा सकता है, तो हम लोग न्यायालय में जा सकते हैं और कह सकते हैं कि इन टीचर से मैंने कहा था कि आप मुझे पढ़ाइएगा, अब ये मुझे नहीं पढ़ा रहे हैं, तो वो न्यायालय में कहेगा कि मेरा जो है मैं इन्हें नहीं पढ़ा सकता, तो न्यायालय कहेगा कि ठीक है आप इन्हें नहीं पढ़ा सकते, ये आपके व्यक्तिक गुण हैं, व्यक्तिक गुण पर यहाँ पर बात हो रही है, तो आप इन्हें नहीं पढ़ा सकते, ठीक है, परंतु आपसे ये भी लिखवा लिया जाएगा कि आप किसी अन्य को भी नहीं पढ़ा सकते। तो यहाँ पर नकारात्मक करार करने के पालन का व्यादेश दिया जा सकता है, न्यायालय ऐसा व्यादेश दे सकता है। होप सो आपको समझ में आ रहा होगा। आज के लिए सिर्फ इतना ही और मिलते हैं अगले वीडियो में। अगले वीडियो में हमारा जो है तो वो जो है एक्ट ही अलग होगा, देखते हैं कौन सा एक्ट देखते हैं। तो होप सो आपको समझ में आया होगा। आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।